जय श्री कृष्णा। आजकल अखबारों में कोई नई सुर्खियां पढ़ने को ही नहीं मिलती, वही पुरानी खबरें। कहीं कोई नेता ने 20 करोड़ का घोटाला कर दिया, कहीं खून खराबा हो गया। अच्छी खबरें छपना ही बंद हो गई हैं। हर तरफ सिर्फ इन मायूसी वाली खबरों की ही बातें होती हैं। ये मायूसी ऐसी फैली हुई है कि हर कोई किसी ना किसी की तरक्की से जलता है। पहले जमाना कुछ और था, पहले लोग एक दूसरे का सहारा बनते थे, लेकिन आज वक्त बदल चुका है। आज लोग एक दूसरे के खिलाफ हो गए हैं। लेकिन फिर भी आज की दुनिया में कुछ ऐसे लोग हैं जो दूसरों की मदद करने में यकीन रखते हैं। और आज आप एक ऐसे इंसान से मिलेंगे जो सिर्फ धर्म की राह पर चलता है। उसका नाम है Venkatesh.
अरे भाई, काम में ध्यान दो, किन ख्यालों में खोए हुए हो?
देखिए ना गुरुजी, देखिए कैसी अपनी मालिश करवा रहा है ये। किसी जंगली बैल से बिल्कुल भी कम नहीं लग रहा है। और इस बैल को उस सुंदर सी लड़की से शादी करनी है। अब कैसे जोड़ी जमेगी? हाँ?
हमारे सोचने से क्या होता है भाई, जोड़ियां तो ऊपर से बनकर आती हैं।
ऊपर वालों की नहीं, नीचे वालों की करामत है ये।
अरे भाई, फिल्में नहीं देखते क्या? विलन हमेशा हीरोइन को उठा लेता है, उसके साथ शादी के ख्वाब भी देखता है, लेकिन आखिर में हीरो के हाथ से उसकी धुलाई होती है।
आप भी कैसी बातें कर रहे हैं गुरुजी।
ठीक है, मैं यहाँ के जो हालात है उसकी बात करता हूँ। तुमने पूजा को तो देखा है ना?
हाँ देखा है।
भले ही वो विदेश में पली बड़ी है, पर बहुत ही सुशील और संस्कारी है। पर फायदा क्या हुआ, रिश्ता चला भी तो इस गंवार के साथ।
आपकी बात समझ में नहीं आई।
पिंजरा भले ही सोने का हो, अगर आजाद होना चाहे तो उड़ ही जाती है बुलबुल।
उस पिंजरे का रखवाला ये रहा।
मालिक, पूजा मेम साहब भाग गई।
उड़ गई ना।
वाह गुरुजी, अंतर्यामी है आप।
तजुर्बा और कुछ नहीं।
जरा रुकिए, आता हूँ।
पिताजी को इस बात का इल्म हुआ तो वो मेरा खून कर देंगे। जाओ ढूंढो।
रुकिए रुकिए, मुझे कुछ कहना है। इस तरह ढूंढने से कुछ नहीं होगा। आप सब लोग मेरे साथ चलिए। मेरे गुरुजी के पास दिव्य दृष्टि है, उनका दिमाग बहुत तेज है। वो आपको झटके में बता देंगे बुलबुल कहाँ उड़ी है। अब देख क्या रहे हैं, चलिए मेरे साथ आइए। हाँ?
खड़े खड़े क्या देख रहे हो? जाओ ढूंढो पूजा को।
मेरे कान के नीचे क्यों बजा है?
सच्चाई हमेशा कड़वी होती है।
मैंने तो मीठी बात की थी, वो भी हजम नहीं हुई उससे।
<laughs> शंकर ठाकुर, जरूरी तो नहीं ना तुम जैसे बोलोगे वैसे ही होगा। लगता है तुम्हें ये जगह बहुत पसंद आ गई है, खरीदना चाहोगे? है क्या तुम्हारी इतनी औकात? <laughs> शक्ल देखी क्या अपनी आईने में? यहाँ का एक पत्थर भी नहीं खरीद सकता और ये जगह चाहिए। <laughs> फटीचर है तू।
तुम उस गुरु रेड्डी के दम पे उड़ रहे हो ना, वो इस वक्त जेल में है।
वो भले ही जेल में हो, मगर उसके चेले तो बाहर है ना उसका काम करने के लिए। <laughs>
हेलो
सूरी, पूजा मैम साहब घर से भाग गई।
हाँ? साहब, पूजा मेम साहब घर से भाग गई हैं।
एक लड़की को संभाल नहीं सकता और आया है सौदा करने के लिए।
सुना था लोग हंसते हंसते मर जाते हैं, आज देख भी लिया।
बैरागी, बैरागी,
अगर मैं तुम्हारे साथ अच्छा हूं, इसे मेरी मजबूरी मत समझना। कितनी भी कोशिश कर लो, तुम यहां से भाग नहीं सकते। तुम्हारी शादी मेरे बेटे संजू से ही होगी, तुम्हारी मर्जी हो या ना हो।
अरे मेरा मुकुट लेके कहाँ जा रहा है?
अरे अंकल, ओ बाप रे, अरे लगी तो नहीं आपको? हाँ खड़े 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 हो जाइए, आराम से आराम से खड़े। हाँ, अरे आपको कहीं चोट तो नहीं लगे ना?
अरे अरे मेरे कमर का दर्द ठीक हो गया।
अरे वाह क्या बात है।
अरे वाह, शुक्रिया बेटा, शुक्रिया।
ये लीजिए।
मेरा मुकुट लेके क्यों भागा?
गलती से हेलमेट समझ के उठा लिया।
ये हेलमेट दिखता है क्या?
झगड़ा क्यों कर रहे हो, ये रखो। वो देखो, वो लोग मेरे पीछे आ रहे हैं, जाने दो।
मैं कूद जाऊंगा।
तू नीचे आ जा बेटा, कम मार्क्स आने पे नहीं डांटूंगी।
नहीं, तुम झूठ बोल रही हो, तुम पक्का डांटोगी मुझे।
ऐसा मत कर बेटा, आजा।
नहीं, मुझे नहीं जीना।
हाँ, चलो जान बच गई, शुक्र है भगवान का।
यहीं रुको। अरे ये तो राजेंद्र का इलाका है।
क्या रे राका, मेरे बच्चे के पीछे क्यों पड़ा हुआ है?
उसने मेरा बहुत बड़ा नुकसान किया है।
इस बार हमारे राका टाका जी एमएलए के चुनाव के लिए खड़े हो रहे हैं। हमें उन्हें भारी मतों से जिताना है और ये तभी मुमकिन होगा जब आप लोग उनका साथ देंगे। मैं आप
ए टकले, वो अब तक आया क्यों नहीं?
आ ही रहा होगा सर। वो देखिए आगे।
जल्दी उतर, लेट हो गए।
चल। आने में इतनी देर क्यों लगा दी?
बाइक खराब हो गई थी।
अच्छा सुन, सिर्फ सामने वाले की बुराई मत करना, बीच में मेरी भी तारीफ करते रहना।
हाँ, वो तो मैं कर दूंगा। लेकिन मुझे बोलना क्या होगा?
अगर आपके पास अपनी तारीफ में बोलने के लिए कुछ शब्द हैं तो वो लिस्ट भाई को दे दो। भाई वो भाषण पूरा का पूरा रट लेंगे।
अच्छा, इसे ये फाइल दे दे, जा शुरू कर।
हाँ आप बैठिए।
भाई आप ये प्रोग्राम निपटा लो, मैं मुन्ना जी के पास जाके दूसरे प्रोग्राम की तैयारी करता हूँ, ठीक है?
चलता हूँ। फाइल तो दे, जब देखो भूल जाता है। बोलूंगा क्या?
सुनो, जब भी वो मेरी तारीफ करे जोरदार तालियां बजाना, नहीं बजाई तो तुम सबके कान के नीचे बजाऊंगा।
सभी को मेरा नमस्कार। नेक काम शुरू करने से पहले प्रार्थना करनी चाहिए ताकि हमारे काम के बीच में कोई रुकावट ना आए, जैसे बादल गरजने से बिजली ना गिरे।
ताली शुरू।
जय श्री कृष्णा। भगवान श्री कृष्ण का नाम लिया तो इसका मतलब ये मत समझिएगा कि मैं किसी और भगवान को नहीं पूछता। मैं पूछता हूँ।
अब बजाओ
श्री गणेश को। और
अरे ये समारोह ऊपर वाले की तारीफ के लिए नहीं है, कुछ मेरी भी पार्टी की तारीफ कर लो।
इस नादान को माफ कर देना, ये जानता नहीं क्या कर रहा है। आज मैं आप लोगों का तारुफ एक खास आदमी से करवाने वाला हूँ।
अब मेरी बात करेगा।
ये है टप्पू, है तो गुड्डा लेकिन बोलता है फटाफट। अब ये आपको एक बड़ी हस्ती की सच्चाई बताएगा और वो खास इंसान है।
बजाओ।
एमएलए श्री राका टाका जी।
रोकड़ा तैयार रखना। अरे ये क्या, फाइल मेरे पास रह गई। अरे रिक्शा जल्दी से घुमा घुमा।
प्यारे टप्पू, अपनी तारीफों की बारिश शुरू करो।
वो बहुत पहुंचे हुए आदमी है। बचपन में वो स्कूल में दूसरों की टिफिन खा जाया करते थे।
अच्छा, कृष्णा की तरह नटखट थे।
फाइल में तो ऐसा कुछ नहीं लिखा है।
शायद इसके बाद आपकी तारीफ करने वाला है।
बचपन में तो सब शरारत करते हैं, कुछ नई बात बताओ।
बसों में पॉकेटमारी करता था, लुच्चा कहीं का।
क्या बात कर रहे हो?
ये पॉकेटमारी
क्या ये सच है?
हवाले का भी धंधा करता था।
सुन के यकीन नहीं होता।
हवाले का धंधा भी करता था।
ये गंदी गंदी तस्वीरें फुटपाथ पर बेचा करता था। बड़े निचले दर्जे का आदमी है ये।
गुस्सा मत कीजिए सर, सामने पब्लिक बैठी आपको धो डालेगी।
पक्का ये अच्छा आदमी नहीं है।
नहीं नहीं, राका टाका जी ऐसे नहीं है, जनता उन्हीं को वोट देगी।
उनको जो भी वोट देगा अपने सिर पे कुल्हाड़ी मारेगा। समझदार वही है जो ऐसे नेता को पीट पीट के भगा दे।
मैं तो आपको बोला ही था।
एमएलए की सच्चाई ने तो बवाल मचा दिया टप्पू।
अरे फाइल बदल के निकलो वहां से।
अच्छा होगा हम यहाँ से भाग जाएं। चल
उसे पकड़ के लाओ।
चल ले पकड़ से।
अरे वो मुकुट लेके भाग गया। पकड़ो उसे।
मेरे बेटे ने तो इसकी पूरी तरह बैंड ही बजा दी।
जनता ने मेरा मुंह काला पीला कर दिया और तुम्हें किस बात की खुशी हो रही है?
अरे Venkatesh ने जो किया है वो भगवान की इच्छा अनुसार ही किया है, इसीलिए तो तेरा काला चिट्ठा सबके सामने आ गया है।
ए, इतना हवा में उड़ने की जरूरत नहीं है, उसे मेरे हवाले कर दे, वरना मेरे पास और भी तरीके हैं उसे उठाने के।
पहले इससे तो निपट ले।
क्यों बे, तू उसके हाथ पैर तोड़ेगा?
हाँ तोड़ूंगा, क्या कर लोगी?
तुझमें हिम्मत है उसे छूने की?
मारोगी मुझे?
हाँ? तो क्या पूजा करूं?
हाथ उठा रही हो?
तेरी इतनी मजाल? अबे तेरे हाथ पैर तोड़ के तेरे गले में टांग दूंगी, समझ सकता है मुझे?
अरे पहले छोड़ा लाल है।
अबे एमएलए होगा तेरे घर में, मेरे बच्चे पे नजर भी डाली ना तो आंखें निकाल के कंचे खेलूंगी।
अरे चाची रुक जाओ, चाची, क्यों मार रही हो बेचारे को?
हाँ चल निकल यहाँ से, निकल।
इसकी कोई गलती नहीं है, मेरी वजह से इसका प्रोग्राम बिगड़ गया, इसलिए मेरे पीछे पड़ गया। अरे आप छोड़ दो। अरे तू जाना यार, क्यों खड़ा?
अच्छा भाइयों मैं चलता हूँ। बहन जी कौन सी चक्की का आटा खाती है? मैं भी वहीं से खाऊंगा ना।
अरे तू जा यहाँ से। चाची आपको गुस्सा कम करना चाहिए, ये आपके लिए अच्छा नहीं है।
तू कह रहा है तो कम करूंगी गुस्सा।
क्या नारायण जी, कब खिला रहे हो लड्डू Venkatesh की शादी की खुशखबरी के?
मैंने इसकी शादी की उम्मीद छोड़ दी। इतनी सारी लड़कियां देखी लेकिन कहीं पे जमा नहीं। आप ही बताओ क्या करें अब?
अरे
क्या बात कर रहे हो आप?
तो और क्या करूं, पूरी जिंदगी ऐसे ही कुंवारा बैठा रहेगा। शादी नहीं जी का जंजाल हो गया है।
आप इतनी फिक्र क्यों कर रहे हैं? वक्त आने पे इसकी भी हो जाएगी शादी।
लेकिन वो वक्त कब आएगा? अब तक न जाने कितने रिश्ते ठुकरा दिए हैं इसने। जैसे लड़की सामने आती है ये बदल जाता है, उसमें कोई ना कोई खामी निकालता है और मना कर देता है। अब इसके लिए मैं कोई लड़की नहीं देखूंगा बस।
चाचा शादी एक ही बार होती है, अगर लड़की पसंद करने में आप लोगों से कोई ऊंच नीच हो गई तो मैं तो गया ना 12 के भाव में।
क्या लगता है किसी एरी गहरी से तुम्हारी शादी करवा देंगे?
मैंने ऐसा नहीं कहा, लेकिन मैं अपनी मनपसंद लड़की से ही शादी करूंगा।
बस एक ही रट लगा रखा है, वो लड़की न जाने कहां है।
वो मेरे दिल में है और एक दिन वो मेरे सामने जरूर आएगी और उसे देखते ही पहचान लूंगा कि यही मेरे लिए बनी है। उसके कदम रखते ही आसमान से फूल बरसने लगेंगे। वो एक चमकता हुआ तारा होगी और जो सिर्फ मेरे लिए धरती पर आएगी।
ऐसी लड़की ख्वाब में होती है, हकीकत में नहीं।
आपको बड़ी जल्दी है मेरी शादी की। अरे शादी देर से हो तो अच्छी बात है।
अच्छी बात है,
और नहीं तो क्या, घर में बहू आएगी तो उसके भी तो खर्चे होंगे। उसे खुश रखने की मेरी भी तो कोई जिम्मेदारी है। मैंने उसके लिए घर तो लेके रखा हुआ है, बस थोड़े दिन में गाड़ी भी आ जाएगी, फिर शादी करूंगा। तब तक मनपसंद लड़की भी मिल जाएगी।
सुन लिया ना, घूम फिर के अपनी पसंद पे आता है। मुझे नहीं लगता इस जन्म में इसकी शादी होगी। चलो हम चलते हैं।
अरे बैठो तो, क्यों ना इसकी कुंडली किसी अच्छे ज्योतिषी को दिखाई जाए। अरे कर क्या रहे हो आप? एक घंटे से बस आपकी ताका झांकी चल रही है।
पंडित हूँ, झांक नहीं रहा, देख रहा हूँ। जन्मतिथि के अनुसार कुंडली मेल नहीं खा रही है।
समझ गया।
मिलेगी भी नहीं।
क्या तारीख बताई थी और साल कौन सा?
13 दिसंबर। हर साल।
दिमाग खराब हो गया है तुम्हारा।
अरे गुस्सा क्यों हो रहे हैं? साल का अंदाज लगाकर मैं गणना कर लेता हूँ। ये ऐसी हरकत क्यों कर रहा है?
जब चोरी पकड़ी जाती है तो ऐसा करता है।
हकीकत छुपाने से तुम्हें क्या मिलेगा? सच क्यों नहीं बता रहे हो?
सच तो मैं बताऊंगा।
जरूरत नहीं है, मैं ही बता देता हूं।
वक्त सही है ना?
क्यों, आपको भरोसा नहीं है?
क्या करूं, तुम कभी कुछ तो कभी कुछ बताते हो।
मैं दिन में एक ही बार झूठ बोलता हूं।
ओहो, ये बात है। मेल खा गई।
तो मुझे मेरी सपनों की रानी मिल जाएगी?
<laughs> मंगल दंगल कर रहा है इसलिए शुभ मंगल में रुकावट आ रही है, कुछ करना होगा।
तो बर्थडे बदल दूं क्या?
कोई जरूरत नहीं।
तो मेरा बैंड बाजा कब बजेगा?
कुंडली के गोचर बता रहे हैं कि तुम आजीवन कुंवारे रहोगे।
चुप कीजिए पंडित जी, आपको कुंडली देखना नहीं आता। आप जानबूझकर मेरी शादी में बाधा डाल रहे हैं ताकि मेरी जिंदगी बर्बाद हो जाए।
<laughs> इसका मिजाज बहुत गर्म है, जो बताया वो तुम्हारी कुंडली कह रही है। अब इसमें मेरी क्या गलती है?
नहीं नहीं, आपकी कोई गलती नहीं है, बच्चा परेशान है इसलिए उल्टा सीधा कह रहा है।
<laughs>
आप सही सही बताइए।
क्यों नहीं, दक्षिणा तैयार रखिए। तुम बहुत जल्द विदेश जाओगे
वो तो मैं जाने वाला हूं।
और तुम आस्तिक भी हो।
ये भी सही है।
जैसे ये सारी बातें सही हैं, वैसे ये भी सही है कि तुम कुंवारे रहोगे।
तो बताइए क्या हल है मेरी इस समस्या का?
समस्या है तो कौड़ियां सुलझाएं।
तो ये लीजिए, सुलझाइए ना।
इसमें कौड़ियां हैं जिन्हें मैं गिराऊंगा। गिरने के बाद सीधी रही तो शादी होगी, अगर उलट गई तो नहीं होगी, फिर त्रिशंकु बन जाओगे।
आधी सीधी और आधी उल्टी गिरी तो
ये कैसा बेहुदा सवाल है, इसका मैं क्या जवाब दूं? पंडित हूं, अंतर्यामी।
ए चुप रहे, काम कर।
अरे वही तो कर रहा हूं। ऐसा सोचना भी मत, इससे मुकद्दर नहीं बदलेगा। जो लिखा है वही होगा।
पंडित जी मतलब तो बताइए,
जो कहा वही कह रहा हूं, ये अकेला ही रहेगा।
ऐसा मत कहिए पंडित जी, एक बार और कोशिश कीजिए।
ऐसा नहीं हो सकता, तकदीर का लिखा नहीं बदला जा सकता।
पंडित जी आपने कुछ गड़बड़ की है। क्यों चाची?
हाँ ये बिल्कुल सही कह रहा है, एक बार और कौड़ियां फेंक के देखो।
हाँ।
गुस्सा मत होइए, एक बार और डालता हूं। चलो आ जाओ। तुम ही करो। समझ में आ गया कि जिद करने से तकदीर का लिखा बदल नहीं सकता।
माना कि कुंडली खराब है, लेकिन उससे शॉर्ट सर्किट क्यों हो गया?
तो क्या बम फूटता?
इसका कोई उपाय है?
तस्वीर लेनी होगी, कौड़ियों के साथ तुम्हारी तस्वीर लेनी है।
पर क्यों?
ये मेरी जिंदगी का पहला तजुर्बा है कि कौड़ियां खड़ी रह गई हों, इसीलिए तस्वीर ले रहा हूं। ओके, तैयार रहो। अब तुम आजाद हो बेटे। जब हम ज्योतिषी कुछ कहते हैं तो लोग उसका यकीन नहीं करते। यहाँ जो हुआ उसे देखने के बाद मन में कोई शंका है? कुंडली के मुताबिक इनकी शादी होगी तो एक साल के अंदर, वरना जिंदगी भर कुंवारे रहेंगे। एक बात और सुन लो, जल्द ही तुम्हारी जिंदगी में एक ऐसा इंसान आएगा जो ग्रहों की दशाओं को बदलेगा, जिसकी वजह से तुम्हारी दुनिया में बड़ा फेरबदल होगा।
सुनो मॉमजी, मैंने आज एक नया जादू सीखा है।
अरे वाह,
पहले मुझे एक अंडा दो। इस झोले में डालो। अब देखो कमाल, जादू टोना हो जा कुछ कमाल।
अरे एक के दो, कमाल कर दिया। पापा को दिखाओ, वो बहुत खुश होंगे।
क्या मॉमजी, किसका नाम ले लिया? उनको ये सब दिखा के कोई फायदा नहीं।
अरे टीवी में ऐसा घूर के क्या देख रहे हैं? ये लीजिए कॉफी। सुनो, कॉफी नहीं पीनी क्या? अरे क्या हुआ? अरे ये क्या टपक गई क्या? ए पप्पू, तेरे पापा चल बसे। अरे अब मैं क्या करूं?
क्या हो गया माँ, क्यों मीना कुमारी की तरह रो रही हो?
देखना पप्पू, तेरे पापा चले गए, इनके बगैर मैं कैसे जीऊंगी?
अरे अभी तो भैंसे की तरह गपर गपर खा रहे थे।
मेरा खाना गिनता है।
मॉमजी, इन पे अपने आंसू वेस्ट मत कर, यही समझ ले धरती का बोझ था चला गया। रो के किसका फायदा हुआ है मॉमजी? अब इनको जलाने के लिए भी अर्थी का खर्चा अलग से करना पड़ेगा। अब इनके अकाउंट में पैसा है भी कि नहीं क्या मालूम।
अरे कैसी औलाद है रे तू। देख, तूने जादू सीखा है ना, तो अपने जादू से अपने बाप को फिर से जिंदा कर दे बेटा।
इनको जिंदा करूं?
प्लीज बेटा, प्लीज।
ओके ओके ओके, ठीक है, मैं करता हूँ, कुछ करता हूँ।
अरे ऐसे क्यों पटक रहा है?
मॉम, आप प्लीज बीच में कुछ मत बोलो, ये डॉक्टर और मुर्दे का मामला है।
अरे इनकी हड्डी टूट जाएगी।
जो पहले से ही टूटा हुआ है उसके और टूटने का क्या गम। इनको जिंदा देखना है ना तो मारने दो।
मार फिर, और जोर से मार।
जादू जादू काम कर गया माँ। पापा
मैं कहाँ हूँ?
आप मर गए थे, पर मेरे पप्पू ने आपको मुक्के मार मार के फिर से जिंदा कर दिया।
और दो चार मारता तो ऊपर पहुंच जाता।
मैं ये खुशखबरी सबको बताती हूँ।
मैं आज पैदा नहीं हूँ जो सबको बताने जाएगी। और घोचू, जादू नहीं फिजियोथेरेपी कर रहा था और माँ को बोल रहा था जादू कर रहा है तू, हैं?
नहीं नहीं, सच में जादू था।
मैं फिजियोथेरेपी जानता हूँ और जादू भी।
मर गए थे तो कैसे देखा?
मन की आंखों से देखा, वहां पहुंचते पहुंचते सब दिख गया मुझे। रमराज जी ने नहीं बुलाया इसलिए नहीं पहुंचा मैं। वैसे पूजा जग गई है क्या?
मैं उठा दूं?
नहीं, क्या उठा के करोगी? सिर्फ 10:30 बजे, सोने दो उसे। अच्छा बात बतानी थी, कल इंडिया से कुछ कलाकार आने वाले हैं, मुझे उनके साथ जाना होगा।
वो तो पता है मुझे।
तो एक्शन रिप्ले क्यों देख रही हो? जाओ सामान तैयार करो।
पापा।
हाँ,
मैं आपके मरने पे रोया नहीं, आपको सच में बुरा लगा? आप फिर से मरो ना, मैं यकीनन रोऊंगा।
कैसी हो जानेमन?
Stupid.
हे ऊपर वाले, जैसा पंडित जी ने कहा था कि मेरी शादी एक साल में हो जाएगी, वो मुहूर्त जल्दी से आ जाए और मुझे मेरे सपनों की रानी मिल जाए, प्लीज। जय श्री कृष्ण।
अब
ये क्या इशारे हैं?
तुम्हें नहीं मालूम?
पता होता तो पूछता।
टीका, शंख, चक्र, अभय अस्त्र, शुभ मुद्रा, जय श्री कृष्ण।
यहाँ कलाकारी करने आया हो या भजन करने?
मैं कलाकारी करने आया हूँ, कलाकार हूँ।
<laughs> मजाक अच्छा करते हो। मालूम है मैं कौन हूँ? मैं एक टांग पे खड़ा होकर नाच सकता हूँ, पता है? माइकल टाइसन मून वॉक करता है तो मैं यहाँ साइड वॉक करता हूँ। सैंपल दिखाऊं क्या?
टांग पे तो कुत्ता भी सूसू कर लेता है, तूने कौन सी तीर मारी?
क्या कहा?
मैंने नहीं कहा, वो तो इस टप्पू ने कहा है। सॉरी बोलो।
इसको सॉरी बोला तो कुत्ते की बेइज्जती हो जाएगी।
ए, ऐसा नहीं बोलते हैं, वरना ये अपना वही काम शुरू कर देंगे।
क्या कहा? दोनों मिलकर मेरी फिरकी ले रहे हो? अगर मेरी सटक गई ना
तो क्या उखाड़ लेगा झिंगुर?
झिंगुर? तू मेरे को झिंगुर बोला तेरी तो मैं।
अरे चिपकम चिपकी छोड़ो, क्यों भाई क्यों चिपक रहे हो?
टप्पू भाई को बुरा भला बोल रहा है।
अरे मेरे भाई, क्या तू ऐसे विदेश में आके भी देसी औकात छोड़ नहीं रहा है?
मेरी क्या औकात है तुम मुझे मत बता, समझा ना?
तू तेरी चलाते रहे।
चांद क्यों है सफेद पूछूंगा उससे।
इतने मशहूर गजलें गाना बंद करो, एक कटिंग गजल सुनो।
कौन सी?
तू 9 बजे की पकड़ ले, काम पे चला जा।
चला गया फिर?
तू चाय समोसे खा लिए, समोसे होने चाहिए गरम गरम और मिर्ची होनी चाहिए नरम गरम गरम नरम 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 गरम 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 गरम।
अरे ये क्या कर रहे हो? ऐसे भिखारी की तरह गाओगे तो हमें भगा देंगे लोग।
हम तो यहाँ रियाज कर रहे हैं।
अरे उसके बाद रास्ते पर बैठकर तंबूरा बजाते रहना, कोई तुम्हें छुट्टा भी नहीं देगा।
कलाकार होके कलाकारों की बेइज्जती नहीं करते।
कलाकारों की कदर करना इंसाफ से सीखो। तू क्या जानेगा 1.5 फुटिया झिंगुर?
क्या बोला? मैं झिंगुर?
आगे मत आ, मारूंगा तो उड़ जाएगा।
हमारे गुरुजी को मारेगा? छोड़ दूं क्या? छोड़ दूं?
अरे अरे पायरेटेड कलाकारों, तुम्हें तानपुरा बजाना एक दूसरे को नहीं। ये लो पकड़ो।
अब क्या बताऊं, हम लोग कैसे बच के निकले वहां से बिना पेमेंट के जो भागे हैं, बाप रे बाप।
भाई एक बार पता क्या हुआ था, मेरे पास एक लेनदार अपनी उधारी मांगने आया था, तो वो अपनी उधारी भूलकर लोटा लेकर बाथरूम के चक्कर काटने लगा, क्योंकि मैंने उसकी चाय में जमाल घोटा मिला दिया।
नमस्ते सर जी।
हाँ बोल, क्या लाया तू?
तंबूरे वाला एक शहर में, तबले वाला दूसरे शहर में, बांसुरी वाला तीसरे शहर में पहुंच गया सर। मेरे सुर तेरे गीत उसके कान सर। मेरी टीम फाड़ डालेगी।
वो सब ठीक है, रोकड़ा कितना देना है?
पर हेड 2 लाख देना है सर।
2 लाख रुपए? अंदर बुला, देखते कितने पानी में है।
अरे
क्यों, तू तैयार है ना?
इसलिए तो
आपने यहाँ बुलाने से पहले उनको थोड़ी कहा था कि परखेंगे, ये तो उनके और मेरे साथ चीटिंग है सर।
परखेंगे तो ही पैसा देंगे ना उन्हें।
हाँ। पीटर, एक एक करके भेजो।
हेलो सुंदरी।
हाय।
हेलो।
इतना बड़ा कांच का दरवाजा तुम्हें दिखा नहीं?
मुझे लगा मेरे स्वागत के लिए वॉचमैन रखा है।
अच्छा, तुम कोई 30 मार खा हो क्या?
अभी बैठ भी जाओ, तुम में खास बात क्या है?
पोस्टमार्टम शुरू करो।
नाक में घुसे खाना और क्या है?
मैं बहुत अच्छा नाचता हूँ।
उसमें क्या है, मैं तो बारात में भी नाच लेता हूँ।
मेरी खासियत क्या है जानते हो? एक टांग पर झूम सकता हूँ मैं।
अच्छा, वो बंदर वाला नाच हमें दिखा सकते हो?
<laughs> अभी दिखाता हूँ, पहले ये पी लूं।
नोश फरमाइए।
<laughs> शुक्रिया।
फोकट का बहुत पीता है।
ये मैंगो जूस है, है ना?
सही पकड़े हैं।
डीजे म्यूजिक बजा।
शुरू हो जाओ।
1 2 3।
हाँ, अभी दिखाता हूँ मेरा स्पेशल डांस। जरा म्यूजिक बंद करेंगे?
लो बंद कर दिया। अब क्या हुआ?
पेट में थोड़ी गड़बड़ है, बाथरूम कहाँ है?
अभी जाना पड़ेगा।
जाना पड़ेगा।
एक काम करो, इस पे दस्तखत कर दो जनाब।
नहीं कर सकता। अरे आके करता हूँ ना।
अरे अभी कर दो।
अरे लाओ इधर, पेन दो।
अरे
कहाँ पर है?
सीधे जाके अगली बिल्डिंग की दूसरी गली।
अरे तब तक तो बाढ़ आ जाएगी।
दूसरे वाले को बुलाओ, इसने तो दस्तखत कर दिए बिना देखे। जल्दी बुला।
ऊपर वाले मेरा।
अरे ये तो आसानी से फंस जाएगा।
माफ कीजिए वॉचमैन अंकल, मैंने आपको देखा नहीं।
मैं वॉचमैन नहीं, यहाँ का जज हूँ।
किस कोर्ट के सर?
सही है।
मेरा नाम Venkatesh है।
मैं हूँ हरिप्रसाद।
आपसे मिलके खुशी हुई।
मुझे भी।
सर आपको कुछ महसूस हुआ क्या?
मुझे तो नहीं, तुम्हें हुआ?
हाँ, आपसे हाथ मिलाते वक्त मुझे एक झटका सा लगा, लेकिन कुछ समझ नहीं आया।
समझ की समझ को समझा करो। बैठ जाओ।
शुक्रिया सर।
तुम्हारा तारुफ क्या है?
मैं ventriloquist हूँ।
<laughs> उसके लिए तुम इतनी दूर आए।
सर मैं वेटर की बात नहीं कर रहा हूँ, मैं वेंट्रिलोक्विज्म की बात कर रहा हूँ। एक सेकंड मैं आपको दिखाता हूँ। आ जाओ टप्पू, इनसे मिलो। टप्पू गुड मॉर्निंग बोलो।
हाय प्रसाद, कैसा है बे?
इस गुड्डे के बोलने के 2 लाख।
ये क्या बात हुई रवि जी? आपने तो कहा था कि आते ही पैसे मिल जाएंगे, पर ये तो मुकर रहे हैं। किसी की हिम्मत नहीं हुई मेरे साथ बेईमानी करने की, और जिसने की है उसका आज तक भला नहीं हुआ।
हमको धमकाने की कोशिश मत करो, सौदेबाजी कर रहे हैं, गलत क्या है इसमें?
आप शायद मेरे बारे में पूरी तरह जानते नहीं हैं। अभी मैं आपको दिखाता हूँ। अब जो मैं दिखाने वाला हूँ उसे देखकर आपकी सारी गलतफहमी दूर हो जाएगी।
पूरा तारुफ बाद में देना। जूस पी लो।
जूस का भागा जा रहा है सर, आप पहले देख तो लीजिए कि आप गलत आदमी पे पैसा नहीं लगा रहे हैं। ये देखिए, ये देखिए, ये मैं हूँ, ये मंत्री जी हैं। पता है इन्होंने क्या कहा? बहुत ही उम्दा अदाकारी थी तुम्हारी Venkatesh, मेरा तो हंस हंस के पेट दर्द करने लगा था। तुम ऐसे ही लोगों का मनोरंजन करते रहो, मेरी दुआएं तुम्हारे साथ हैं, बहुत तरक्की करो। इन्होंने क्या कहा आपको पता है? अरे बेटा Venkatesh, मार्केट में कितने मिमिक्री आर्टिस्ट हैं जो बोल
मारूंगा इसको।
अरे बोलने दे, बोलने दे।
बोल के पकाते रहते हैं, लेकिन तुम्हारा शो देखकर मैं तो हंसता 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 ही रह गया बेटा।
गिलास को।
इतना ही नहीं, बहुत मजा आया मुझे, हंस हंस के आंख से आंसू निकल गए। तुम्हारी जितनी तारीफ की जाए उतनी कम है। जय श्री कृष्ण।
तुम नकल भी करते हो?
इतना ही नहीं सर, मैं लेखक हूँ, मैं कविता लिखता हूँ। हाल ही में मैंने बहुत ही सुंदर कविता लिखी है, जहां पढ़ूंगा वहां धूम मच जाएगी सर।
अच्छा देखिए, बात यह है कि आपका इतना हुनर है, फिर भी हम 2 लाख ही दे पाएंगे।
हाँ,
बुरा तो नहीं लगा आपको? जूस पीजिए।
आप बुजुर्ग हैं, आप पहले।
हाँ अच्छा पी लेता हूँ। अब तुम्हारी बारी है बेटा, तुम पियो। नहीं नहीं नहीं, बीच वाला लो, sugarless।
Okay thank you.
अब इस पर जरा दस्तखत कर दो।
दस्तखत किस लिए?
कायदा है मियाँ।
अच्छा अच्छा, हाँ ये भी बहुत जरूरी है।
हाँ, पढ़ने में इतना वक्त लगा रहा है।
सर इसमें कुछ गड़बड़ है।
क्या गड़बड़ है? बताओ क्या गड़बड़ है?
ये देखिए, यहाँ लिखा है आपने मुझे सारे पैसे दे दिए, जबकि आपने फूटी कौड़ी नहीं दिए।
वो बाद में बदल दूंगा।
आप अभी बदल दीजिए, नहीं तो बाद में मेरे और आपके बीच कंफ्यूजन हो जाएगा।
छोड़ने तो यही हो जाएगा।
क्या हो जाएगा?
जंगल पानी
हो जाने दो, पहले इसे बदलो। अगर नहीं बदला तो बहुत बड़ी प्रॉब्लम हो जाएगी।
कागजात बनाने में वक्त लग जाएगा।
फिक्र मत करो, मेरे पास सारे कागजात रेडी हैं। ये लीजिए कागजात और कीजिए दस्तखत। एक बार पढ़ तो लीजिए।
पढ़ने का वक्त नहीं है।
सिर्फ 50 ही तो पन्ने हैं।
50 पन्नों में 50 बार हो जाएगा।
तो कोई बात नहीं, मैं पढ़ देता हूँ।
जाने दे मुझे, जाने दे, जाने दे। अरे समझा इसको, समझा।
अरे भाई अर्जेंट है, जल्दी साइन करवाना भाई।
हाँ ठीक है।
अरे
ये यहाँ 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 आराम।
अरे चल जाओ।
इसमें
दस्त हो गया लगता है।
अरे पेट तो फट गया मेरा।
चाची। हाँ मैं यहाँ ठीक हूँ, आप सब लोग वहाँ ठीक है ना?
हाँ ठीक है।
हाँ ये बताइए चाचा की तबीयत कैसी है?
उन्हें तो सिर्फ तुम्हारी शादी की फिक्र है।
उन्हें कहिए कि फिक्र ना करें, मेरी शादी हो जाएगी। कल हम लोग यहाँ से निकल रहे हैं। हाँ वहाँ पहुंचकर मैं आपको फोन करता हूँ। आप और चाचा का ख्याल रखना और उनको दवाएं वक्त पे देते रहना और कहना कि बिल्कुल चिंता ना करें।
इसे कहते हैं नहले पे दहला।
आपका दिमाग किसी लोमड़ी से कम नहीं है।
हाँ रखता हूँ।
अरे ये तो बिना बैग के निकल लिया।
चुपचाप जाने दे उसे, हमारे कागजात तो इसके अंदर है। ये रहे। हमारे फोटो, ये कागजात इसमें क्या कर रहे हैं? ये बक्सा इसी का है ना? देखिए नमस्कार, देखिए लंबू भाई, मैं आपके भाई भाई। अरे क्या मारेगा?
अरे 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 क्यों मार रहे हो?
These people have taken my bag. Where's my bag?
ये क्या कह रहा है?
ये कह रहा है इन लोग ने इनका बैग चोरी किया है।
तो वापस दे दो।
हमने तुम्हारा बैग समझ के ले लिया था।
क्या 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 कर रहे हो आप?
This idiot has taken 2 crore credit from my bank. If you don't pay up, I'll put you in jail.
ये क्या बोल के गया?
तुमने मेरे बैंक से 2 करोड़ उधार लिए हैं, अगर तुम लोग वापस नहीं दोगे तो तुम वो हो। वो क्या बोला उसने? हाँ कुत्ते की तुम हो तुम, ऐसा बोला।
तर्जुमा अच्छा कर लेता लेकिन मेरी इज्जत उतार रहा है। चल जा यहाँ से।
छोड़िए, लाल हो गई आपकी।
जा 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 जा।
Venkatesh का बैग चोरी करने गए थे ना, मुझे कैसे पता चला? वो क्या है ना, मुझे सपना आया था कि उसके साथ तुम घटिया हरकत करने वाले हो।
भाइयों और मेरी मॉमजी, मेरा एक नया करतब देखो। ये है कोल्ड ड्रिंक और ये है ग्लास। हाँ। जादू टोना हो जा कुछ कमाल, कर दे कुछ धमाल। ये
फैंटास्टिक, ताली बजाइए। जादू दिखाया यार, मजा आ गया।
ये तो कुछ नहीं है, एक बार मेरे पति मर गए थे, इसने अपने जादू से उन्हें जिंदा किया।
अरे ढिंडोरा पीटो, जाके सबको सुनाओ।
क्या है क्यों इतना चिल्ला रहे हो मेरी मॉमजी पर?
जाओ जाओ।
अंकल ना?
मेरा बाप है कि मैं हूँ
अगर ट्रेन छूट जाए तो क्या मंगवाना है? बैलगाड़ी, कछुआ गाड़ी, ये भी बता दो।
अबे जूते से मारूंगा, खास मेहमान आ रही है, इंतजार करना पड़ेगा। मुंह बंद कर अपना, ट्रेन मैं रोकता हूँ। अबे ओए।
हाय अंकल,
हेलो बेटा,
कहाँ रह गई थी? इतनी देर क्यों की?
माफ करना आंटी, वो मैं
माफी क्यों मांग रही हो? तू इतनी छोटी है, थोड़ी देर हो गई, चलता है। ट्रेन नहीं तो घोड़ा गाड़ी कर लेंगे। तुम चलो बेटा।
अरे अंकल आप कितने अच्छे हो।
ला लो अपने बक्से मुझे दे दो। जाओ जाओ जाओ, जल्दी जाओ बेटा। ओए, तुम पूजा पे क्यों भड़क रही थी?
अरे उसमें क्या हुआ?
खामोश, उस घोचू के साथ सामान लेके जाओ, उसकी चर्बी कम होगी।
जादूगर, मैं जादू।
आजा पप्पू, तेरे पापा ने हमें कुली बना दिया है।
उस दिन जादू नहीं किया होता तो आज ये दिन नहीं देखना पड़ता।
अरे छोड़ना ये सब,
चाचा सुनिए, क्या आप हमारी मदद करेंगे? हाँ? झिंगुर कहीं का।
उठाते हैं।
अरे आप क्यों उठा रही हैं? लाइए मुझे दीजिए, मैं उठा लेता हूँ। आप चलिए चलिए।
तुमने मुझे बचा लिया।
देखो पप्पू, हमारी संस्कृति हमें ये सिखाती है कि हमें औरतों की मदद करनी चाहिए।
ओ Venkatesh, तुम कितनी अच्छी बातें करते हो। आज से तुम और मैं बहुत ही अच्छे खास दोस्त हैं। हाँ।
मैंने कहा था ना, ठीक वैसा ही हुआ। और पूजा, बाकी सब कैसा चल रहा है? वो देख, वो देख, कितना अच्छा नजारा है ना।
पता है अंकल, मेरी कोई भी दोस्त यहाँ आने के लिए बिल्कुल तैयार नहीं थी। मैं किसी तरह से इन्हें मना कर लाई हूँ। आप बस इस बात का ख्याल रखिए कि इनकी छुट्टियाँ जो है वो बर्बाद ना हो।
फिक्र मत करो बेटा, प्रोग्राम बोरिंग लगे तो शॉपिंग कर लेना, और अगर शॉपिंग बोरिंग लगे तो ये बंदर लोग अपना खेल दिखा देंगे।
यहाँ भी दिखा सकते हैं,
कहीं भी दिखा सकते हैं, मोबाइल बंदर है।
अरे रुको, तुम अपनी भांजी को राजकुमारी की तरह इज्जत क्यों दे रहे हो?
राजकुमारी की तरह नहीं, वो हकीकत में राजकुमारी ही है। सोने की चिड़िया है, हाथ से निकल ना जाए इसलिए ऐसे सब कर रहा हूँ। अरे फुकटिया, अबे ऐसे लाट साहब की तरह खड़ा जैसे खुद टिकट लेके आया है।
मजा आ रहा है ना?
तो फिर क्या करूं मैं, बताइए?
हमें कोई खेल दिखा।
ऐसा खेलेंगे कि जिंदगी भर याद रखोगे। हाँ बैठ जाओ।
कर।
अब मैं सबको मौसीकी सुनाऊंगा जो मैंने मौसी से सीखी थी। करके सुनाऊं क्या?
हाँ, कर कर कर।
ओ मेरे लाला, जो भी गरम है जल्दी से ले आ, भूख लगी है लाला।
चुप हो जा। हाँ, ये पकड़ो। मिस्टर Venkatesh तुमने कोई नई कविता लिखी थी ना, हमें सुनाओ।
सर, जी सर।
शुरू हो जाओ।
सुनाता हूँ सर, उम्मीद है सबको पसंद आएगी। मेरे सपनों की रानी।
पहली लाइन छोड़ो, सम पे आओ।
मेरी कविता की शुरुआत ऐसे ही होती है। जब से तुझे देखा मैं न रहा अपना सा, ख्वाबों में था जिसे देखा वो है आज नजरों के सामने। जरा अपने बारे में कुछ बताओ टप्पू।
मेरा नेचर बहुत अच्छा था, अच्छा है और हमेशा रहेगा।
लुट गया था प्यार में, अब बजेगा शादी का बाजा।
चाचा जी खुशखबरी है।
हाँ बोलो बेटा।
मेरी पसंद की लड़की मिल गई।
अच्छा, कौन है वो लड़की?
उसका नाम पूजा है, बहुत ही अच्छी लड़की है। हमारे शो के ऑर्गेनाइजर हैं मिस्टर प्रसाद, उनकी भांजी है वो। मैंने तय कर लिया है शादी करूंगा तो उसी से करूंगा।
तूने तो तय कर लिया, लेकिन उसकी मर्जी है क्या?
आप हमेशा कुछ ना कुछ उल्टा ही बोलते हैं। चलिए ये सब बातें छोड़िए, आप एक काम कीजिए, अब आप मेरी शादी की तैयारियां शुरू कीजिए, क्योंकि मैं बहुत जल्द इंडिया आने वाला हूँ और आते ही घोड़ी चढ़ जाऊंगा।
विदेश में फोकट में रहने का मजा ही कुछ और है।
खुशखबरी है, Venkatesh जाल में फंस गया।
कैसे भाई?
पूजा से इश्क में है वो।
अरे भाई तब तो तुम जाल में फंस गए हो।
लेकिन पूजा उससे बिल्कुल इश्क नहीं करती।
मतलब?
पूजा से कहूंगा उसके सामने इश्क का नाटक कर और वो उसके सामने गुलाटियां मारेगा।
हाँ, ये आइडिया बहुत जबरदस्त है।
अच्छा जाल में।
अंकल जी, वो कलाकार परफॉर्म करने आया है, आप घटियापन का फॉर्म भर रहे हैं।
क्यों बच्चे, कान बड़े हो गए तेरे?
हाँ।
दूर की आवाज नजदीक आने लगी।
जोर से।
ये तेरी औलाद है?
सगी औलाद है।
बच्चे की कसम है, मुंह बंद रखना, नहीं तो बोलने लायक नहीं रहेगा। चलो रे।
क्या घटिया आदमी है, बच्चे की कसम दे के गया।
क्या कहा? मैं और उसकी दिलरुबा?
यहाँ तक कि उसने शादी की तैयारियां भी शुरू करवा दी हैं।
वो पागल है क्या?
पागल नहीं, बहुत बड़ा पागल है। और ऐसों को हम लोग पागल बनाएंगे। तुम्हें सिर्फ उसकी दिलरुबा बनने का नाटक करना है, उसके बाद वो तुम्हारे इश्क में लट्टू हो जाएगा और प्यार में गोते खाता रहेगा और हमें मजा आता रहेगा।
नहीं, मनोरंजन के लिए किसी के दिल के साथ खेलना ये ठीक नहीं है।
क्या ठीक क्या सही, सब छोड़ो। मनोरंजन चाहिए ना तो ये सब भूलना पड़ता है। जज्बातों की कदर बिल्कुल नहीं होती। समझाओ इसे।
पूजा, बहुत ही अच्छा आइडिया है, पटाना उसको।
मैं ही क्यों उसे पटाऊं यार?
तूने हमसे वादा किया था कि हमें बोर नहीं होने
और नहीं तो क्या?
करो
करो करो।
ओके ठीक है।
दिल को किसने धड़काया,
चैन किसने लूटा,
वो काली काली आंखों वाली,
वो खड्डे गालों वाली। चिका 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 अरे रुको बेसुरो, ये है पूजा, तुमसे मिलने आई है।
नमस्ते।
हाय।
मिस्टर Venkatesh, ट्रेन में तुम्हारी कविता सुनकर तुम पे लट्टू हो गई है। रात भर तुम्हारे नाम की सिसकियां ले रही थी, इसलिए मैं यहाँ पे ले आया। तुम्हें कोई एतराज तो नहीं है?
नहीं, मुझे क्या एतराज होगा।
अकेले में बात करनी चाहिए।
तू सयानी हो गई है। जाओ जाओ, कोना पकड़ के तुम दोनों बात करो।
अब आपको मुझसे कुछ बात करनी थी।
सच कहूँ Venkatesh, आज का दिन मुझे जिंदगी भर याद रहेगा। और I have never met a person like you. Are you married?
Yes yes.
क्या सच्ची? इतनी कम उम्र में शादी कर ली?
ये किस गधे ने बोल दिया?
अभी तुमने ही तो कहा।
हाँ? वो तो मैंने ऐसे ही गलती से बोल दिया होगा, लेकिन मैं अब सच कह रहा हूँ, मेरी शादी नहीं हुई है।
हाँ, शुक्र है।
पूजा, ये शादीशुदा नहीं है, तुम्हें ये जानकर इतनी खुशी क्यों हो रही है?
मैं जानता हूँ क्यों।
अच्छा Venkatesh, तुम्हारी उम्र क्या है?
हाँ?
आप कितने साल के हो?
वो तो ठीक से पता नहीं, लेकिन मेरी डेट ऑफ बर्थ में कुछ झोल है।
मैं कुछ समझी नहीं।
माँ बाप ने बर्थ सर्टिफिकेट नहीं बनवाया। हाँ, लेकिन इतना याद है कि जब मैंने 10वीं पास की थी तब मैं 15 साल का था।
10वीं एक बार ही दी थी या 5 बार?
<laughs> अरे 5 बार मैं क्यों दूंगा, मैं पढ़ाई में बहुत अव्वल था, 90 से कम मार्क्स आते ही नहीं थे। बस उस हिसाब से देखा जाए तो मैं यही कोई 26, 27, 28 का हूँगा। जय हो।
आप इतने फिट कैसे हैं और इसका राज क्या है?
यार ये कितने और झूठ बुलवाएगी। राज वाज कुछ नहीं है, बस बहुत सिंपल है। मैं अपनी दिनचर्या मिस नहीं करता।
दिनचर्या मिस नहीं करते?
हाँ, बस सुबह उठते ही योगा प्राणायाम करता हूँ, उसके बाद मैं कच्ची सब्जी खाता हूँ, कच्चे फल खाता हूँ, कच्चे बादाम खाता हूँ, कच्चे काजू खाता हूँ और सुबह की कच्ची धूप भी लेता हूँ। सब कुछ कच्चा खाता हूँ।
अच्छा, ये राज है।
हाँ, और दूसरी बात, वक्त पे खाना।
हाँ?
एक मिनट। अब वक्त हो गया है मेरा सूखे मेवे खाने का। मैं कोई भी चीज मिस नहीं करता हूँ। अगर मेरे कहे पे चलोगी ना, हमेशा जवान रहोगी।
जैसे अभी आप हैं, सही कहा ना?
<laughs>
आज आपसे बात करके मेरा दिल खुशी से झूम उठा है।
मेरा भी।
पूजा, हमें देर हो रही है, शॉपिंग करनी है, चल चलते हैं।
बड़ी स्वीट है आप।
ओके Venkatesh, बाद में मिलते हैं। बाय।
बाय।
ध्यान रखना।
थोड़ी देर रुक जाती।
क्या तुमने आवाज दी मुझे?
नहीं तो।
ओह, शायद मेरा भ्रम होगा, माफ करना।
बाय।
क्या बेवकूफ बना दिया।
आज तुमको देख के ऐसा लगा जैसे मैं तुम्हें कई बरसों से जानता हूँ। तुम्हारे इन मृग नयनों में खो गया था, इस पूरे जहां को भूल गया था।
न जाने क्यों मेरा दिल खो गया है,
ये प्यार में खो गया है।
प्यार हुआ तो डिम्पल वाली को बता दे।
मैं इजहार करता हूँ कि मुझे प्यार हो गया रे,
है ना? हमें पता चल गया कि तुम्हें पूजा से प्यार हो गया है।
अरे नहीं नहीं, ऐसी कोई
चल झूठे, ये तो शर्मा गया।
वो मुझसे कह रहा था कि उसकी उम्र करीबन 26 से 28 साल की होगी और वो हर चीज कच्ची खाता है, जैसे कि दाल या सब्जी। और दूसरी बात, वो हमेशा खाना वक्त पर खाता है। <laughs> सच में अंकल, वो एक नंबर का नमूना है, बिल्कुल पागल है वो।
अगर ऐसा ही चलता रहा तो इसका भी वेब सीरीज की तरह दूसरा सीजन बनेगा ही बनेगा।
मैं नादान इस बात से बिल्कुल अनजान था कि प्यार का एहसास इतना खूबसूरत होता है। तुमसे मिले कुछ पल ही हुए हैं, पर अब तुमसे दूर रहना मुश्किल हो गया है। बेताबी से उस दिन का इंतजार कर रहा हूं जब तुम मेरी होंगी। मैं पागल ये भी नहीं जानता कि तुम मुझसे प्यार करती भी हो या नहीं, पर तुम्हारे साथ जिंदगी बिताने के ख्वाब देख रहा हूं। पूजा, मैं नहीं जानता कि मेरा ये ख्वाब कब।
मिस्टर वेंकटेश, माफ कीजिएगा, बात यह है कि क्या है कि जब से पूजा तुमसे बात करके आई है ना, तब से ही वो अपनी दुनिया में खोई हुई है।
कोई बात नहीं, कहिए।
ऐसा क्या कहा?
हमें पता है इसने क्या कहा होगा, एक चिड़िया उड़ा के ले गई मेरा दिल फुर फुर फुर।
अरे चुप तो।
सर, मैं आपसे अकेले में कुछ बात करना चाहता हूँ।
अकेले में क्यों? वैसे भी अकल के बहरे हैं।
वो क्या है कि कुछ जाती बात है।
जाती बात है मतलब दिल के रिश्ते बहुत मजबूत हो चुके हैं।
बंद कर, मुझे आराम से बात करने दे। चलो उड़ जा।
चिड़िया उड़ गई फुर फुर
अब फरमाओ।
कैसे हो वेंकटेश?
वो क्या है?
क्या मैं अपना जादू दिखाऊं?
अपना जादू पेट में रख और निकल यहाँ से, यहाँ शो दिखाएगा।
क्या बोले?
अरे नहीं नहीं सर, अपना ही बच्चा है।
ठीक है फरमाओ।
सर, आपको याद है मैंने आपको एक कविता सुनाई थी जो सबको पसंद आई थी?
हाँ।
वो दरअसल मैंने पूजा के लिए लिखी थी।
है पूजा के लिए?
सर आप गुस्सा मत कीजिए, इत्मीनान से मेरी बात सुनिए।
इत्मीनान से क्या सुनना है? आखिर पूजा को माशूका मान कैसे लिया तुमने?
इसके पीछे एक बड़ी वजह है प्रसाद जी। जब मैंने पूजा को पहली बार देखा तो ऐसा लगा कि मेरे प्यार का हवाई जहाज मेरे दिल के रनवे पर लैंड कर गया हो। आज जब मैंने उससे बात की तो ऐसा लगा जैसे वो भी मुझे चाहती है। मैं पूजा को अपनी जिंदगी का हिस्सा बनाना चाहता हूँ।
जब सर पे इश्क का बुखार चढ़ता है ना, तो बरखुरदार माशूका की हर चीज अच्छी ही लगने लगती है, पर जब हकीकत सामने आती है ना, तो ये इश्क का बुखार नफरत में तब्दील होता है।
क्या पापा, कभी तो अच्छा बोलो। ये कितना अच्छा इंसान है, मैं जानता हूँ दीदी को यही पटाएगा।
बच्चे मन के सच्चे होते हैं, अगर आपको ऐतराज ना हो तो पूजा को मैं पटा लूंगा।
जब मियाँ बीवी राजी है मियाँ, तो क्या करेगा मियाँ काजी? है? इश्क में फतेह हासिल कर।
Venkatesh, ऑल the best, मैं तुम्हारे साथ हूँ।
कहता है इश्क में दीवाना हो गया है।
अबे, वो देख।
अब आएगा मजा।
आज का दिन मेरी जिंदगी का सबसे खूबसूरत दिन है शेखर।
मेरा भी।
और तुम्हारी ये चेन तुम पर बहुत जच रही है। कोई डांस स्टेप दिखा सकते हो? एक टांग पर नाच सकते हो?
ये तो मेरी खासियत है। और आपके लिए तो बिना टांग के भी नाच सकता हूँ।
क्या बात है, वाह! तुम तो यार कमाल के हो। सी यू, मिलते हैं, बाय।
ये क्या बात हुई? तुम तो कह रहे थे कि पूजा Venkatesh पे मरती है और यहाँ देख रहे हैं कि वो शेखर के साथ इश्क के पैंच लड़ा रही है।
मुझे तो पूरी बात समझ में आ गई। आपकी भांजी कोई मामूली लड़की नहीं है, बड़े अमीर खानदान की है। वो अच्छे से समझ गई कि Venkatesh उसके बराबर का नहीं है, इसलिए दिल किसी और को दे दिया।
सही कह रहे हो, पूजा एक मॉडर्न लड़की है, उसे कोई हाईफाई लड़का पसंद आएगा, Venkatesh जैसा मंदिर का पुजारी नहीं।
अब हम क्या करें, Venkatesh बहुत भावुक है, उसे ये बात पता चली तो कहीं वो पागल ना हो जाए और अपना प्यार खोने के गम में खुदकुशी ना कर ले। करे तो किसी कोने में करे जहां हमारा नामो निशान ना हो।
हेलो Venkatesh, कैसे हो? क्या हुआ, चेहरे पे 12 क्यों बजे हुए हैं?
कुछ नहीं हुआ।
नहीं, कुछ तो तुम मुझसे छुपा रहे हो, बताओ क्या बात है?
सुना है तुम्हारी बहन पूजा बड़ी अमीर है।
मैं कुछ समझा नहीं, थोड़ा समझाओ।
वो मुझे पसंद नहीं करेगी।
ओह, बस इतनी सी बात है।
हाँ।
दोस्त, प्यार में अगर ड्रामा नहीं हो तो मजा नहीं आता है। अब देखो बात समझो, मेरी जो दीदी है वो एक बड़े खानदान की बहुत अमीर लड़की है और तुम ठहरे गरीब घर के, पर तुम दिल के बहुत अमीर हो। मेरे जादू की कसम, मुझे यकीन है तुम दोनों का प्यार जरूर कामयाब होगा।
ये सुन के खुशी हुई पप्पू, लेकिन वो शेखर भी उसके पीछे पड़ा हुआ है, मुझे उससे खतरा है।
वो कार्टून झिंगुर, उसका तुम्हारे सामने कोई मुकाबला नहीं है। तुम्हारी तो बात ही अलग है। लेकिन तुम्हारा हुलिया मुझे थोड़ा बदलना होगा, तुम्हारा चलने का ढंग, ये सब पहनावा, सब कुछ बदलना होगा।
My own decisions, I don't want no opinions. Calling all the shots and I don't need nobody's permission. My own decisions, I don't want no opinions. Calling all the shots and I don't need nobody's permission.
What's up, what's up, what's up, what's up? Come on, somebody, up. Yeah, ooh, ooh, yeah. Ooh, yeah, ooh, yeah.
अरे पप्पू,
अरे ये आप क्या बोल रहे हो? नशे में तो नहीं हो ना?
मैं सही कह रहा हूँ, पूजा तुम्हारे प्यार में डूब चुकी है और एक तुम ही हो जो उसके प्यार को जानते हो। तुम ही उसकी कीमती चीज ला सकते हो।
अरे एक बात बताओ, प्यार के चक्कर में मैं अपनी जान क्यों दूं? अरे Venkatesh को बोल दो मैं नहीं कर रहा।
अरे नादान, तुझे जलाने के लिए उससे प्यार का नाटक कर रही है वो।
अरे वो भी एक्टिंग कर रही है।
नाचे कूदे किसी के साथ भी, लेकिन प्यार तो वो तुमसे ही करती है।
मैं तो यूं ही गलत समझ बैठा था।
चल कूद जा, कीमती चीज निकाल।
अच्छा एक बात बताइए, ये पानी कितना गहरा होगा?
अरे देख हीरो, इसकी गहराई जाने बिना लोग कूद जाते हैं ना, तू भी कूद जा। चल कूद, बिना पासपोर्ट के कूद जा।
अरे पासपोर्ट क्यों निकाला?
हो जाएगा।
अरे बचाओ,
इसे तैरना नहीं आता, डूब जाएगा।
ये ऊपर पहुंच गया तो हम लोग अंदर पहुंच जाएंगे। बचाओ।
अरे अरे बचाओ, बचाओ।
शेखर, ये पकड़।
अरे बचाओ। अरे
बच गए, बच गए, अरे बच गया। चलो चल, निकल निकल।
अरे तू नहीं होता तो पता नहीं मेरा क्या होता।
पूजा मुझसे प्यार करती है, ये सुन के खुदकुशी करेगा?
अरे नहीं, ऐसा कुछ भी नहीं।
चुप कर, कुछ नहीं सुनना मुझे। जानते हो तुम जो कर रहे थे उस पर तुम्हें कल पछताना पड़ेगा।
कल क्या, मैं तो आज ही पछता रहा हूँ।
जो हुआ उसे भूल जाओ और पूजा को दिल से निकाल दो। वैसे वो है कहाँ?
मुझे नहीं पता।
ठीक है, मैं जाकर ढूंढता हूँ।
क्या झांसा दिया, कोई कीमती चीज निकालनी है। उन तीनों को तो अभी मैं छोड़ूंगा नहीं।
इन्होंने सोच कैसे लिया कि पूजा जैसी लड़की इनसे प्यार कर सकती है? फटीचर कहीं के।
अरे उसी गलतफहमी में तो हमारा फायदा है।
तुम तीनों ने मुझे प्यार का लॉलीपॉप दिखाकर मेरा खून करने की कोशिश की। मैं जाकर पुलिस से शिकायत करूंगा।
क्या बता दे। और घोचू, ये भी कहना कि तू बिना पासपोर्ट के यहाँ घूम रहा है, समझा?
ये क्या बोल रहे हो दोस्त?
किसी भी देश में बिना पासपोर्ट घूमना गैर कानूनी है, जा बता दे।
अरे मैं तो मजाक कर रहा था, मेरा पासपोर्ट।
जब मेरा काम हो जाए तब दूंगा, तब तक तू तमाशा देख। अब मेरा आइडिया देख।
कैसे?
क्या बात है Venkatesh?
उस पहलवान ने उसे मार मार के क्या हाल कर दिया उसका।
ये देखकर पूजा भी परेशान है। वो चाहती है तुम इस मुकाबले में उतरो, इसने तुम्हारा नाम लिखवा दिया।
आप बात कर रहे हैं सर, मैं कहाँ जाऊंगा उससे लड़ने? वो तो मेरा कीमा बना देगा।
वो बना देगा, वो चलेगा, लेकिन अभी नहीं गए तो पूजा हाथ से निकल जाएगी। जल्दी जाओ।
अरे ये क्या कह रहे हैं आप?
अरे सोच क्या रहे हो यार, अगर तुम्हें पूजा के दिल में जगह बनानी है तो ये मुकाबला तुम्हें हर हाल में जीतना पड़ेगा।
लेकिन
लेकिन लेकिन कुछ नहीं, मैंने तुम्हारा नाम लिखवा दिया है। नहीं जाओगे तो वो लोग खींच के ले जाएंगे, इसलिए मर्द बनो और जाओ।
चलो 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 चलो, आओ आओ यार, सोचो मत।
आ जाओ।
शांत हो जाओ, तैयार हो? इज्जत रखना।
अरे ये वहाँ क्यों चला गया?
कैसा लगा?
अरे वो क्या कर रहा है उस रिंग में?
अगर वो उस मोटे को हराएगा तो तुम्हारा हाथ पाएगा, ऐसा करके उसे उल्लू बनाया मैंने।
अगर उसे ज्यादा चोट लग गई तो?
मर्द को दर्द नहीं होता, तू ज्यादा सोच मत, मजा ले बस। चल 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 रहे।
तो मुकाबला शुरू होगा तुम्हारे और इसके बीच में। चलो फिर शुरू करो।
दीदी, वेंकी की बहुत बुरी हालत है, अगर आप उसका हौसला बढ़ाओगी तो वो जीत जाएगा। चलो वेंकी, उठ के मारो।
चलो
दीदी थोड़ा बोल दो ना।
Venkatesh, उसे हरा दो, उसे धूल चटाओ।
हाँ Venkatesh,
Venkatesh, come on, come on Venkatesh, तुम कर सकते हो। यस, और मारो।
ये क्या मारा?
बहुत अच्छे, वाह, बहुत अच्छे।
Venkatesh ने धूल छुटा दी। बहुत बढ़िया। देखा दीदी, आपके प्यार में कितनी ताकत है, आपने हौसला बढ़ाया इसलिए जीत गया। ए वेंकी, मैं आ रहा हूँ।
जय श्री कृष्ण।
ये दिल का बहुत अच्छा है, मुझे इसके जज्बातों के साथ ऐसा खेल नहीं खेलना चाहिए था।
सुनो पूजा, Venkatesh के जज्बातों से खेलने का एक और आइडिया है।
बस बहुत हुआ अंकल, मैं अपने झूठे प्यार के जाल में उसे अब और गुमराह नहीं करना चाहती हूँ।
हाँ?
ये सब करके मैं खुद ही अपनी नजरों में गिर रही हूँ और झूठ नहीं बोल सकती।
हाँ?
सच बताने की हिम्मत भी नहीं है मुझमें।
तुम सही कह रही हो, मुझे भी ये सब करके वाकई कोई मजा नहीं आ रहा है, ना ही कोई आपसी दुश्मनी है। मैं बता दूंगा, तुम जाओ जाओ जाओ।
भाई मैं उसे बता दूं?
क्या कहा? धुलाई कर देगा तेरी वो, पहलवान की हालत नहीं देखी तूने?
और पूजा से जो कहा?
कहने से क्या होता है, जॉनसन को भी पैसे देने का वादा किया है, दूंगा क्या?
प्रसाद जी,
क्यों भाई वेंकी, प्यार का इजहार किया कि नहीं?
वही तो उलझन है।
मतलब
मेरे साथ हंसने बोलने वाली पूजा मुझे अनदेखा करके चली गई।
तुम्हारे पास आकर रो रही थी क्या? तुमने लड़की के दिल को पहचाना नहीं। देखो पूजा चली जा रही है, अगर चलते चलते वो पलटे तो समझो तुम्हारा प्यार कामयाब।
हाँ सर। नहीं पलटी तो?
नहीं होगा।
आप तो मुझे डरा रहे हैं।
तो मैं क्या करूं, ये कई बार आजमाया हुआ नुस्खा है।
ऐसी बात है।
अरे हाँ,
जय श्री कृष्ण। नहीं पलटी।
माफ करना वेंकी, पूजा ने मुड़कर नहीं देखा तो तुम्हें अफसोस हो रहा होगा ना, बाल खींचने का मन कर रहा होगा, दीवार पे सर पटकने का भी मन करे। क्या हुआ?
क्या हुआ आपको?
हम लोग ठीक है, तुम जाओ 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 जाओ।
सर मैं बहुत खुश हूँ।
पैर में कील घुस गया क्या बात है, मैं भी बहुत खुश हूँ, इसलिए शाम को मेरी तरफ से सबके लिए पार्टी है।
इसलिए? नहीं, इसलिए कि वो भी मुझे प्यार करती है। कितने दिलदार हो आप। मैं आपको शाम को पार्टी में मिलता हूँ।
देखिए,
उसकी खुशी समझ में आती है, तुम पार्टी क्यों दे रहे हो?
पार्टी सिर्फ नाम की है, उसी बहाने उसके होश उड़ा देंगे और ऐसी हरकतें करेंगे कि इसकी छवि खराब हो जाए। सोशल मीडिया पे सारी तस्वीरें डालेंगे, पूरी तरह से बदनाम कर देंगे और इसमें जुर्माना लगेगा और हमें इसे पैसे भी नहीं देने पड़ेंगे।
आपका प्लान क्या है?
उसे बदनाम करने का।
प्रसाद जी बहुत दिलदार हैं, इसलिए तो पार्टी दे रहे हैं।
मुझे शक हो रहा है।
ऐसा कुछ नहीं है।
हाँ। अरे तुम्हारा ग्लास कहाँ है?
मैं शराब नहीं पीता।
तो फिर प्लान आगे कैसे बढ़ेगा?
मैं समझा नहीं।
तुम्हारी खुशी में पार्टी हो, तुम पीने से मना कर रहे हो?
एक बार पी थी, मन भर गया।
अब पेट भर के पी लो।
आप नहीं जानते, मेरे पीते ही मेरे अंदर से शेर, चीता, मगरमच्छ सब बाहर आ जाते हैं।
ये तो जू में मिलते, तुम्हारे अंदर कैसे आ गए?
मैं सच कह रहा हूँ, बकवास नहीं कर रहा, इसीलिए शराब छोड़ दी।
अरे विनती करता हूँ मेरे आका, पी लो पी लो।
पीना ही होगा, पीना ही होगा।
आप लोग जिद कर रहे हैं तो आपका साथ देने के लिए दूध पीऊंगा।
बच्चों की पार्टी थोड़ी है जो दूध पियोगे। अच्छा जूस चलेगा?
चलेगा क्या, दौड़ेगा सर।
सुबह तक मिलेगा क्या?
सबर करो ना, खुराफत में टाइम तो लगता है।
कर रहा, जल्दी कर।
ए, तुम लोग अगर ऐसा मिलावट करोगे तो बता दूंगा।
अगर बताओगे तो पासपोर्ट नहीं मिलेगा।
जो मिलाना है मिलाओ।
अरे कबाब में हड्डी मत बन जा।
ये लो।
शुक्रिया सर, आप भी शुरू कीजिए ना।
हाँ
हाँ, क्या हुआ?
बनाना।
क्या Venkatesh, कैसा लगा हमारा मैंगो जूस? पी के फ्रेश हो गए ना?
Good morning Bhanushali.
Bhanushali?
ए, तुझे क्या हाँ में हाँ मिलाता जाना।
ओ, क्या Venkatesh, कैसे हो तुम? बहुत दिनों के बाद मिले।
रूबी के बारे में आपसे कुछ बातें करनी है।
कौन रूबी?
आपकी पड़ोसन, भूल गए?
ओ, लंबे बालों वाली, स्कर्ट पहन के घूमती थी वो रूबी?
घर वाली को छोड़ के बाहर वाली पर नजर डाल रहे हो?
अरे तो उसमें क्या हुआ, घर की मुर्गी दाल बराबर होती है। और मैं बिरयानी का शौकीन हूँ। अपने पड़ोसी को मारता है।
बाप की उम्र का होकर के ऐसी गिरी हरकत करता है, शर्म नहीं आती?
जूस ही पिया है ना?
जूस में दारू मिलाया था ना, अब ये इनका जूस निकाल रहा है। Venkatesh भैया, अरे सुनो मेरी बात, इसने मेरा पासपोर्ट चोरी कर लिया, अब दे नहीं रहा है।
पासपोर्ट नहीं मिलेगा, भाग यहाँ से।
अब तू चोरी भी करने लगा। दे इसका पासपोर्ट, दे दे दे, वापस दे।
ये ले, दे दिया बस।
हाँ, मुझ पे चिल्ला रहा है?
सिर्फ लड़की को देखा है, उधार थोड़ी ना लिया है।
उधार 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 सिंह चंदू।
मैं कोई चंदू बंदू नहीं हूँ।
तुमने मुझसे उधार लिया था?
नहीं लिया था।
पूरे 10 रुपए।
एक पैसा भी नहीं लिया था।
हाँ बोल दे भाई, नहीं तो सुझा देगा।
बोल भी दे।
ओके, मैंने उधार लिया था, तो अब क्या करूं?
एक बार मैंने तुम्हें बारिश में भीगते हुए टपरी पर चाय पिलाई थी।
चलो पिलाई थी, तो अब तुम उस सड़ी हुई चाय का पैसा मुझसे वसूल करना चाहते हो?
हाँ हाँ हाँ।
उस 10 रुपए से मैं बिस्किट का पैकेट खरीदा था, लेकिन मुझे
रुक जा मेरे बाप, रुक जा रुक जा रुक जा।
चाचा जी।
कौन चाचा?
आप मेरे फटीचर चाचा है ना?
फटीचर मतलब सही है। हाँ मैं ही हूँ, मैं ही हूँ तेरा चाचा।
आप बहुत अच्छे हैं चाचा। बचपन में कितनी शरारत करता था, लेकिन आप मुझे चॉकलेट दिया करते थे।
अभी भी चॉकलेट दे सकता हूँ।
नहीं जी अंकल, इतने अच्छे चाचा हो के आपने मेरे पीछे ऐसा क्यों किया?
क्या किया मैंने? ईस्ट में या वेस्ट में, कौन सी वाली गलती?
ऐसी गलती आप कैसे भूल सकते हो? मुझे चॉकलेट देकर आप छुप छुप कर मेरी माँ से मिलने आते थे।
मुझे तो अपनी माँ का भी एड्रेस नहीं पता है, मैं इसकी माँ को क्यों मिलूंगा?
आपने ऐसा क्यों किया? मुझे बच्चा समझकर क्यों चूना लगा?
नहीं किया। हुआ ये था कि मेरी याददाश्त चली गई थी, थोड़ा सुराग देना।
ठीक है। मैं जब तीसरी क्लास में था।
तुम फेल हो गए थे।
मैं फेल हुआ था।
हाँ फेल हो गए थे।
फेल हुआ था।
हाँ बिल्कुल।
आपने माँ से झूठ बोला कि मैं पढ़ता नहीं हूँ, तो माँ ने मेरी बहुत पिटाई की।
कभी बोला?
कब बोला? मैं तुझे याद दिलाता हूँ। कब बोला? कब बोला? कब बोला? एक मिनट, एक मिनट, ये गाना कौन सी फिल्म का है? बताओ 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 कौन सी फिल्म का है? बताओ कौन सी फिल्म का है? बताओ बताओ।
नहीं मालूम। मुझे याद आ गया है।
क्या याद आ गया?
इस फिल्म के हीरो आराम थे।
तुमसे पूछा गया?
नहीं,
तुमसे पूछा गया? याद आ गया, याद आ गया, याद आ गया, याद आ गया। याद आ गया, याद आ गया, याद आ गया। नाच।
अरे कर तो रहा हूँ।
ओहो, बहुत मारा है।
मिलावट बहुत महंगी पड़ी।
भूकंप भी आए तो दरवाजा मत खोलना है।
बिल्कुल नहीं।
कैसे हो चाचा?
जूस पी के क्या अनाप शनाप बक रहे थे?
मैंने ऐसा क्या बोला?
क्या तुम्हें कुछ भी याद नहीं है?
नहीं याद है, बताओ ना।
अरे तुम बताओ ना।
Good morning Bhanushali. आप मेरे फटीचर चाचा है ना? अरे बाप रे, प्रसाद जी मेरे बारे में क्या सोच रहे होंगे? जाके माफी मांगता हूँ।
जिस तरह से तुमने लपड़ लगाए हैं वो तुम्हें माफ नहीं करेंगे।
आपसे कभी जूस नहीं पीऊंगा।
याद आया फटीचर चाचा।
कल बहुत मजा आया ना।
उधार सिंह चंदू।
देखा पूजा, सच्चाई जानने के बाद भी इसे कोई फर्क नहीं पड़ा।
Venkatesh, तुम सबसे बहुत अलग हो।
अलग?
तुम सच में कभी भी किसी चीज की टेंशन लेते ही नहीं हो।
<laughs> वो क्या है कि मेरा ब्लड ग्रुप बी पॉजिटिव है, इसलिए मैं कभी टेंशन नहीं लेता।
<laughs> तुम जैसे किसी से मेरी मुलाकात हुई, सच में मैं बहुत लकी हूँ। मिलके अच्छा लगा।
वो तुमसे मिलके अपने आप को लकी मानती है। तुम्हारे प्यार की नैया किनारे लग गई है भैया। अब कर लो शादी और बुला लो सारे बाराती।
मेरे एक साइड के सारे दांत टूट गए भाई।
मुझे लग रहा है कि वो हम लोगों से दुश्मनी निकाल रहा था, जानबूझ के मार रहा था।
जैसे भी मारा हो लेकिन तबीयत से मारा। लेकिन वो नहीं जानता कि पूजा उससे प्यार नहीं करती और उसका फायदा मैं बराबर उठाऊंगा। सही बोला ना मैंने?
बिल्कुल सही बोला भाई।
ये तुम क्या बोल रही हो?
अंकल ने Venkatesh को हकीकत नहीं बताई, उसे अभी भी अंधेरे में रखा है।
Venkatesh, मैं तुमसे प्यार नहीं करती हूँ। वो सब एक नाटक था। तुम्हारा दिल दुखाने का मेरा कोई इरादा नहीं था। हो सके तो मुझे माफ कर देना। अंकल।
हाँ बेटा।
Venkatesh कहाँ है? उसे ये चिट्ठी देनी है।
वो यहाँ नहीं है, उसका बर्लिन में शो है और मेरे पुर्जे बिखर चुके हैं।
अपनी बकवास बंद कीजिए, उसके आते ही ये चिट्ठी उसे दे देना। मैं इंडिया वापस जा रही हूँ।
पर क्यों बेटा?
अंकल ने मुझे फोन किया था, दादाजी की तबीयत ठीक नहीं है।
और मेरे वो पैसों का क्या होगा?
पहले याद से ये चिट्ठी Venkatesh को दे दीजिए, आपका हिस्सा मैं दे दूंगी।
ए, चुप। हाँ भाई, काम हो गया समझिए। कल शंकर नहीं बचेगा। काम होने के बाद फोन करता हूँ, रखता हूँ।
शंकर ठाकुर का खून करने वाले हो, लेकिन क्यों?
अगर उससे नहीं मारूंगा तो पैसे कहाँ से मिलेंगे? हाँ? तू वो सब छोड़।
मैं अपने दुश्मनों की पूरी खबर रखता हूँ।
सुनिए सुनिए,
मैं जानता था कि गुरु का पालतू यहीं कहीं छुपा है। अब बोल, तुझे छोड़ दिया जाए या मार दिया जाए?
भाई, मैंने ये सब पैसे के लिए ही किया था।
तो मैंने भी पैसों के लिए तुम्हारा आता पता बता दिया था।
हेलो
साहब, पूजा मैम सब आ गई।
दादाजी
कैसे? अब ठीक है।
तू आ गई मेरी बच्ची, लगा तुझे देखे बिना ही मर जाऊंगा।
ऐसा मत कहिए।
बस एक ही तमन्ना है, मेरे मरने से पहले तेरे हाथ पीले हो जाए। बस तू संजू से शादी कर ले।
आराम से दादाजी, संजू से ही इसकी शादी होगी।
<laughs> देखा, पूजा अपने जाल में फंस गई।
अरे अरे जीजा जी, ऐसी हालत में आप दारू पी रहे हैं, इस जहर से कहीं आप मर न जाएं।
अरे मरे मेरे दुश्मन, मैं तो तंदुरुस्त हूँ। बस पूजा की शादी संजू से हो जाए, फिर जायदाद मैं अपने नाम करवा लूंगा।
नाटक की क्या जरूरत है?
अगर ये नाटक ना करते तो वो इस गवार से कभी शादी ना करती।
पर अगर पूजा की मर्जी नहीं तो जबरदस्ती क्यों कर रहे हो, है ना चेले?
एकदम 100% की बात की है गुरुजी।
किसी अनजान से उसकी शादी हो गई तो हम रास्ते पर आ जाएंगे।
अरे मसला ये है, जायदाद पूजा के नाम है और संजू को जो बोलेंगे वैसा वो करेगा। पूजा की जायदाद हमारे नाम करा देगा, बस शादी हो जाए।
तू मेरे लिए वो मुर्गी है जो सोने का अंडा देती है।
उस जॉनसन को आज पैसे देने थे, उसकी उधारी चुकाने का टाइम आ गया, वो कभी भी टपक सकता है।
अरे शुभ शुभ बोल, ऐसी बातें क्यों कर रहा है सुबह सुबह? आएगा देखा जाएगा।
तो फिर ठीक से देख लो।
क्यों?
वो आ गया है, देखो।
अंडरग्राउंड हो जा।
Damn it! बेईमान हो तुम तीनों के तीनों। मेरा पैसा वापस देने की बजाय यहाँ मौज कर रहे हो। Give my money back, cheaters.
हम लोग चीटर नहीं है। We will pay in 2 days. अरे बोलो ना साथ में।
2 days नहीं, only 1 day. Otherwise तुम लोग जेल में।
हेलो हाँ प्रसाद बोलो, कैसे हो तुम?
भाभी जी नमस्ते। प्रसाद। बस कट रही है भाभी जी, बस पूजा से बात करवा दीजिए।
इस वक्त बात करवाना मुश्किल है।
मुश्किल में मैं हूँ भाभी, कोशिश कीजिए ना।
पूजा, पूजा, प्रसाद का फोन है।
Hello uncle.
बेटा जॉनसन ने मुझे फोन किया था, उसने धमकी दी है।
मैं बहुत बड़ी मुसीबत में फंस गई हूँ, मुझे कमरे में बंद रखा है। जबरन मेरी शादी पापा के दोस्त के बेटे से करवा रहे हैं। आपको अगर पैसे चाहिए तो मुझे यहाँ से निकालिए।
ये तो शेर के मुंह में हाथ डालने जैसा है, मुझसे नहीं होगा।
प्लीज अंकल, आप ही मेरी मदद कर सकते हैं, प्लीज मुझे।
खासकर तेरे बाप का वो दोस्त, वो बहुत ही खतरनाक इंसान है।
ए प्रसाद।
वो भी बिल्कुल ऐसे ही बोलता है।
ए, मैं शंकर बोल रहा हूँ।
शंकर बोल रहे हैं? रेडियो से बोल रहे हैं या फोन से?
बकवास बंद कर और जल्दी से इंडिया आ जा। अगले महीने संजू और पूजा की मंगनी है और उसके 10 दिन बाद शादी। समझ गए?
हाँ हाँ समझ गया। मैं अपने बीवी बच्चे गांव वालों के साथ पहुंच जाऊंगा। अब रखता हूँ।
फिर ऐसी कोई गलती मत करना, अंजाम अच्छा नहीं होगा। आखिरी बार समझा रहा हूँ, सोच लो।
क्या कहा पूजा ने?
वो एक मुसीबत में फंस गई है।
तो भाई हमारे पैसे कैसे मिलेंगे?
मुझे वापस इंडिया जाना पड़ेगा पैसे लेने।
कुछ तो झोल करो ना भाई।
झोल करने के लिए भी दिमाग लगता है और वो अभी काम नहीं कर रहा। क्या करूं? उड़ाएगा क्या? मैंने अब क्या बिगाड़ा है?
प्रसाद जी, मुझे इंडिया वापस जाना है।
क्यों जाना है?
मुझे शादी करने जाना है।
किससे शादी करनी है तुझे?
पूजा से।
पूजा तो शादी कर रही है।
क्या? मुझे छोड़ के किसी और से शादी नहीं कर सकती?
तू कौन होता है रोकने के लिए? हाँ? उसके घर वाले हैं जो शादी करा रहे हैं।
कौन होता हूँ? मैं पूजा से प्यार करता हूँ, वो मेरे अलावा किसी और की नहीं हो सकती। उसकी शादी होगी तो सिर्फ मुझसे होगी, समझ गए?
तो अब मैं क्या करूं?
आपको कुछ करने की जरूरत नहीं है, जो करूंगा मैं करूंगा। वो शादी मैं होने नहीं दूंगा।
मेरा पैसा वापस देने की बजाय यहाँ मौज कर रहे हो।
अगर आपको अपनी मुसीबत से बचना है तो पहले मुझे इस मुसीबत से बचाइए अंकल।
उसे नहीं पता कि पूजा उससे प्यार नहीं करती। इसी बात का हम लोग फायदा उठाएंगे। इसकी मदद से पूजा छूट जाएगी और मुझे मेरे पैसे भी मिल जाएंगे। मुझे पता है कि तुम उससे प्यार करते हो। उसने कहा कि उसकी शादी जबरदस्ती की जा रही है। वो चाहती है कि तुम वहां आओ और वो शादी रोक दो। पर मुझे ख्याल आया कि तुम तो एक सीधे साधे इंसान हो, उन राक्षसों का सामना कैसे करोगे? इसलिए मैं खामोश हो गया।
प्यार में बहुत ताकत होती है, वो हर तूफान का सामना कर सकता है और पूजा के लिए मैं हर तूफान से टकरा जाऊंगा।
बोल रहा था 1 घंटे में आएगा, अभी तक आया नहीं। आखिर कहाँ मर गया ये?
अरे कब तक ऐसे इंतजार करेंगे? हम आगे चलते हैं, वो आ जाएगा।
अरे इतनी उतावली मत बनो, जिस शादी में हम लोग जा रहे हैं ना, उसे हमें तोड़नी है।
ये आप क्या कह रहे हो?
हाँ सही कह रहा हूँ। फ्लैशबैक समझ गई?
पर पूजा को ये शादी क्यों नहीं करनी?
क्योंकि वो मुझसे प्यार करती है और मैं भी उसे बहुत प्यार करता हूँ, तो वो किसी और से शादी क्यों करेगी? उसने प्रसाद जी से मदद मांगी है। मैं अपनी मोहब्बत को दलदल से निकालने के लिए जा रहा हूँ और यकीन मानिए मैं उसका साथ जिंदगी
कहानी बाद में। अब तो समझ आया ना?
मॉम जी, ये बात आप अपने पेट में बचा के रखना, वरना आपके पति नहीं बचेंगे।
चुप कर, पहली बार तेरा बाप इतना अच्छा काम करने जा रहा है, मैं रोड़ा क्यों बनूंगी?
तुम्हें क्या करना है याद है?
फिर से बताऊं?
नहीं,
फ्लाइट का टाइम हो रहा है, जल्दी चलिए।
चलो चलो।
मालिक, पूजा बिटिया के पिताजी तो आपके दोस्त थे, क्या आप ये भूल गए कि मुश्किल के वक्त उन्होंने आपको इस घर में पनाह दी थी? आप उनकी बेटी के साथ ऐसा जुल्म मत कीजिए।
तूने जो गलती की है उस पे पछताने की बजाय तू मुझे ही सलाह दे रहा है। बैरागी, इसकी हलक से जुबान खींच लो।
चल बेटा अंदर।
सुप्रभात जीजा जी।
आ गए? इतनी जल्दी सुबह हो गई तुम्हारी?
वो देर इसलिए हो गई कि हम गुरु चेले दोनों ने मिलकर रात भर बढ़िया काम किया है।
ऐसा क्या तीर मारा?
हमने 50 लाख का टैक्स बचाया है।
50 लाख बचाए? दिखा मुझे, बहुत अच्छा काम किया।
जीजा जी, याद है आपने कहा था कि अगर आप मेरे काम से खुश होंगे तो मुझे पेपर्स देकर आजाद कर देंगे।
बेशक याद है, अब तो आजाद है, जा।
आखिरकार आजाद हो गया। प्यारे चेले, अब मैं 40 साल बाद अपने घर वापस जाऊंगा। जीजा जी,
इसमें यतीम खाने का तो जिक्र ही नहीं है।
यतीम खाना
जो 2 साल पहले शुरू किया था।
कब किया था? मुझे तो याद नहीं।
अरे रे रे, उस यतीम खाने में पता है तुझे 20,000 बच्चे हैं, तो उनके 2 वक्त के खाने का कितना खर्चा लगता है तुझे पता है? उसके अलावा उनके कपड़े, उनके जूते, उनके तेल, उनके साबुन, बहुत खर्चा है।
जीजा जी, आपका ये रहमदिल अवतार देखकर मैं धन्य हो गया।
अभी मैंने तुझे जो खर्चे गिनाए उसका क्या हिसाब होता है बता?
कुल मिलाकर साल का कुछ 10 करोड़ होता होगा। क्यों चले?
हाँ बिल्कुल सही।
सही कहा तूने। तो उन यतीम बच्चों के नाम पर 10 करोड़ का खर्च दिखाकर उनके नाम पे आए पैसों से हम अपनी जेबें भर लेते हैं।
तो उन यतीम बच्चों को
कोई यतीम खाना, कोई बच्चे नहीं है बुद्धू।
कैसे नहीं है? अभी तो आपने कहा कि है।
कागजात में है। कैसा सीए है रे तू? इससे अच्छा बीए कर लेता। 1 2 का 4 करना नहीं आता।
1 2 का 4 करने के लिए दिमाग भी नहले पे दहला चाहिए। पता नहीं कौन से मनहूस मुहूर्त में मेरी बहन ने आपसे शादी की थी। मैं छोटा था, इकलौता भाई था, इसलिए वो मुझे अपने साथ उसके ससुराल में ले आई। जिसकी उंगली थाम कर मैं यहाँ आया था वो बहन तो चल बसी और मैं यहाँ पर फंस गया। मुझसे आपने मेरी जायदाद छीन ली, जिंदगी भर मेरी शादी भी नहीं करवाई। आपकी सेवा करते करते बाल सफेद हो गए। किस जन्म का बदला लिया मुझसे? आप इंसान नहीं राक्षस हो। आपको तो नर्क में जाकर भी मुक्ति नहीं मिलेगी। यतीम बच्चों का हक मारकर खाने वाले पापी हो आप, महापापी हो।
गुरुजी, मुझे बोलकर क्या फायदा, जिसको बोलना था वो तो चले गए, अब मुझ पर गुस्सा निकाल के क्या होगा?
अरे चेले, 40 साल से नर्क में हूं, माफ करना, सारी की सारी भड़ास तुम पर निकली।
साहब आप, ए गेट खोल।
ए जल्दी से सामान निकालो।
आइए मेम साहब। आइए।
हाँ? Venkatesh, तुम्हें देख के मेरी जान में जान आ गई। अच्छा हुआ तुम आ गए।
आता कैसे नहीं पगली, तुमसे प्यार चुकी है।
छोड़ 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 मुझे।
Sorry sir.
अबे ऐसी हरकतें, दिन में ऐसे सपने मत देखा करो, नहीं तो हकीकत में कुछ उल्टा पुल्टा ही हो जाएगा। समझ गया?
हाँ समझ गया।
क्या समझे?
अगर मुझे पूजा से शादी करनी है तो मुझे आपकी बात माननी पड़ेगी।
सही समझा। चल।
प्रसाद, ये कांच को इस तरह कूट क्यों रहे?
क्या है?
क्या है ये?
बम बनाने में इस्तेमाल होता है।
बम बनाने में?
अबे गला क्यों फाड़ रहे, सब बहरे नहीं है।
<laughs> यहाँ ये लोग कौन सी दाल पका रहे हैं?
दाल नहीं हाथ भट्टी। दिखता नहीं क्या तुझे? खुशबू नहीं आ रही?
समझ गया। अपाहिज होके इतनी मेहनत कर रहा है?
अबे क्या बोल रहा है? इसकी कहानी खौफनाक है। इस जल्लाद को एक दिन किसी का हाथ काटने नहीं मिला तो इसने खुद का हाथ काट लिया।
यहाँ सब अजीब है, कोई आम इंसान नहीं है।
अबे आम इंसान दिल्ली में मिलते हैं, यहाँ पे नहीं। ये शामगढ़ से भागा हुआ कालिया है। 4000 झिंगुर मारे हैं। और वो, इसका नाम जल पियाओ है। सिर्फ नाम का जल पियाओ है, लेकिन हकीकत में इंसान का खून पीता है। समझ गया?
समझ गया, समझ गया।
क्या समझा तू?
मुझे बिल्कुल वो नहीं करना जो आपने बिल्कुल नहीं कहा।
और तूने जो कहा मुझे बिल्कुल समझ नहीं आया। अब चलते इससे पहले कि तू और मैं दोनों पागल हो जाएं। अब जो भी करना है तुझे ही करना है।
अरे चलिए तो सही, मैं दिखाता हूं आपको।
अरे चलना।
पिताजी हिसाब फिर हिसाब गलत किया।
पिताजी नमस्कार। नमस्ते।
बाहर जोर शोर से बम और दारू बन रही है।
शादी में आए हुए मेहमानों को तोहफे में देने के लिए।
ये कौन है?
इसका नाम प्रणीत है।
नमस्ते भाई साहब।
विदेश में रहता है।
तुझ यतीम को मुफ्त में खिला रहा हूँ तो एक और ले आया।
ऐसी बात नहीं है, ये तो बहुत बड़े अमीर आदमी हैं। यहाँ फैक्ट्री खोलने के लिए आए हैं। रेलवे स्टेशन में एयरपोर्ट बनाने का प्लान है और ये दुनिया का सबसे पहला एरो रेलवे होगा। बस उन्हें एक इंडियन पार्टनर चाहिए, इसलिए आपके पास ले आया।
<laughs> अरे तो इन्हें कब से खड़ा करके क्यों रखा? आओ बेटा तशरीफ रखो। ये क्या इतना छोटा सा बैग, बाकी सामान कहाँ है?
पहले ही ऊपर पहुंचवा दिया।
हड्डी सूंघते ही कुत्ते ने दुम हिलाई।
किस चीज की फैक्ट्री लगानी है?
मैं यहाँ पर एक खाद की फैक्ट्री डालना चाहता हूँ ताकि किसानों का फायदा हो। क्या ख्याल है?
नेक सोच है तुम्हारी। तुम्हारा गांव कौन सा है?
मेरा गांव बबनपुर।
हाँ, बबनपुर?
हाँ हाँ,
मैं भी वहीं का रहने वाला हूँ।
ये जिस बब्बनपुर की बात कर रहे हैं वो अपने वाला नहीं, ये किसी और प्रदेश में है। हाँ, सही कहा ना?
हाँ।
मैं भी वहीं की बात कर रहा हूँ। मैं उस जगह से वाकिफ हूँ, वो मेरे मामा का गांव है।
फैला हुआ खानदान है, क्या करूँ?
बबनपुर में तुम्हारा घर कहाँ है?
मेरा घर वो शिवजी का मंदिर है ना?
हाँ है।
उसके पीछे।
वहाँ एक स्कूल है, वहाँ आनंद राव का घर है।
उसी के बगल में। हाँ, तो उनको जानते हैं आप? तो बस उनके घर के 7 घर आगे रहता हूँ। आनंद राव जी और मेरे घर में केवल 7 घरों का फासला है।
मुझे लगता है कि तुम उन्हें अच्छी तरह जानते हो।
कैसे नहीं जानूंगा, बहुत गहरा रिश्ता है।
तुम्हारे यहाँ आने की खबर मैं उन्हें दे देता हूँ। अभी फोन करता हूँ।
बाद में कीजिए, वो लोग सो रहे होंगे और ये थक चुके हैं।
मुझे भी नींद आ रही है।
थोड़ी देर रुक जाओ, अभी लग जाएगा फोन।
रुक जाए।
कुछ दाल में कुछ काला है देखो।
उनका फोन नहीं लग रहा है, मैं उन्हें बाद में बता दूंगा। जाओ आराम करो।
मैं भी यही कह रहा था, बातें करते रहे तो बात का बतंगड़ बन जाता। चल तू जल्दी चल।
अच्छा चलता हूँ मैं, फुर्सत में मिलूंगा। आप यहाँ पे नौकर हैं?
चलिए जल्दी।
अच्छा
चेले, ये बंदा कुछ सही नहीं लगा मुझे।
बिल्कुल सही कहा गुरुजी।
चेले, कहीं तुम मेरी नकल तो नहीं कर रहे?
ना ना गुरुजी।
फिर तो इस पर नजर रखनी होगी।
तुम्हें किसने कहा था बब्बनपुर गांव का नाम लेने?
मुझे क्या पता वो उस गांव के हैं।
चलो वो ठीक है, आनंद राव का नाम क्यों लिया?
तो उन्होंने पूछ लिया तो मैंने बोल दिया।
अरे जो मैंने तुझे पढ़ा है सिखाया वो याद रख, नहीं तो ये हमें कच्चा चबा जाएंगे।
अरे उस वक्त मुझे जो ठीक लगा मैंने मुंह से बोल दिया।
तुझे जो ठीक लगा तुझे ठीक लगा, उन्हें नहीं। अगर गलती से आनंद राव का फोन आ गया ना तो हमारी जिंदगी की लाइन डिस्कनेक्ट हो जाएगी।
अरे प्रसाद जी आप बहुत टेंशन लेते हो। चलो अरे चलो ना, चलिए चलिए। ये क्या, ये मुझे ऐसे क्यों देख रही है?
तो कैसे देखनी चाहिए?
इतने दिनों के बाद मुझे देख रही है, उसके चेहरे पे कुछ खुशी तो हो।
अरे वो इतनी परेशान जो है वेंकी, ऐसे नहीं देखेगी तो कैसे देखेगी?
हाँ सही कह रहे हैं आप। चलिए चलते हैं।
कहाँ चलते हैं?
अंदर।
अरे तुम्हारी नो एंट्री है, तुम यहीं रहो, मैं लेकर आता हूँ। बेटा पूजा।
Venkatesh इसे क्यों साथ में लेकर आए हैं अंकल?
क्या करता, तुम्हारी प्रॉब्लम सुनकर वो परेशान हो गया था और तुम्हारे परेशानी में से प्रॉब्लम निकालना चाहता है वो। वो अब भी प्यार करता है तुमसे।
क्या कहा?
आपने उसे सच क्यों नहीं बताया?
मेरा मौन व्रत था और जब तुम्हारा फोन आया वो मौन व्रत तोड़ना पड़ा, इसलिए इसे लेकर आए परेशानी दूर करने।
ऐसी बेवकूफी कैसे कर सकते हैं? मैं जिस चीज के लिए पछता रही हूँ आप उसे ही बढ़ावा दे रहे हैं।
अब जो चल रहा है चलने दो पूजा, इससे सच्चाई हम लोग बाद में बता देंगे। सिर्फ दो ही रास्ते हैं तुम्हारे पास, या संजू से शादी कर लो या मेरी बात पे अमल करो।
ये गलत है।
ये गलत सही का वक्त नहीं है। एक बार यहाँ से बच के निकल गए फिर मैं सर पटक के माफी मांग लूंगा उससे, ठीक है ना?
ठीक है।
इससे काम नहीं चलेगा, उससे नजदीकियां बढ़ाओ।
क्या मतलब? जाके उसे गले लगा लूं?
हाँ, उसकी भी वही तमन्ना है।
क्या?
इतना मत सोचो, तुम्हें बस ड्रामा करना है। चलो आओ, आ जाओ। कम।
हाँ?
देखो वेंकी, फूल जैसी बच्ची कैसे मुरझा गई है।
मैं जानता हूं ये सब एक नाटक है।
हाँ?
मेरा यूरोप आना, आपका मुझे पूजा से मिलवाना, ये सब ऊपर वाले का रचा हुआ खेल है।
बच गए।
ओह,
हम सब तो इस नाटक के किरदार हैं और प्यार में तो ये छोटी मोटी मुश्किलें आती रहती हैं, लेकिन हमें इन मुश्किलों से बिल्कुल डरना नहीं चाहिए। तुम्हें यहां से भगा ले जाने की जिम्मेदारी मेरी। अब तो खुश हो ना? चलो अब तो मुस्कुरा दो। हाँ, ये हुई ना बात। हंसती हुई कितनी खूबसूरत लगती हो। चलिए प्रसाद जी, चलकर थोड़ा आराम करते हैं।
<laughs> चलो चलो।
देखना प्रसाद जी, मैं पूजा को कभी मुरझाने नहीं दूंगा,
हाँ, पर कैसे करोगे?
अपने प्यार का जादू चलाकर।
साहब, कोई राव आया है आपसे मिलने।
अरे आ गए, कहां से आ गए? यही भाग ले। अभी तू यहाँ बैठा है और आफत आई हुई है, समझ नहीं आ रहा तुझे?
81, अरे क्या हो गया है?
जिसको नहीं आना था वो आ गया है।
84। अरे कौन आ गया है?
अरे आनंद राव आ गया है मेरे बाबू।
अब हम क्या करें?
अब कोई चारा नहीं है, बोरिया बांध भाग ले।
अरे फिर बिस्तर का क्या करेंगे?
अबे बिस्तर की पड़ी है तुझे, मैं तो चला।
सुनिए, साहब आपको बुला रहे हैं,
उन्हें तुझसे मिलने जा,
आपको भी साथ बुलाया है।
हाँ चलो चलो, आप भी चलो।
मैं भी आऊं।
चलिए ना आप।
चला।
ओ ये देखिए ऐसे।
प्रणीत बेटा, ये हैं।
हाँ मैं जानता हूँ, आनंद अंकल। नमस्ते अंकल।
नमस्ते।
गलत, ये आनंद राव जी नहीं है, सर्वे ऑफिसर है। फैक्ट्री कहाँ डालनी है उस बारे में बात करने आए हैं।
तुझे बहुत जल्दी थी आनंद राव बोलने की।
इनकी शक्ल ना आनंद अंकल से बहुत मिलती है।
वो बिल्कुल इनकी तरह नहीं दिखते, वो तो दुबले पतले हैं।
मेरी अर्थी का सामान तैयार रखना।
ओह, तो वो पतले हो गए क्या? जब मैंने उन्हें बचपन में देखा था तब वो बहुत मोटे थे। अब एक बार और देख लूंगा ना तो फिर भूलूंगा नहीं।
एक काम करता हूँ, फोन करके यहीं बुलाता हूँ, गलत फहमी दूर हो जाएगी।
ये हर वक्त फोन क्यों उठा लेता है?
लग गए। ना लगे ना लगे ना लगे ना लगे ना लगे ना लगे।
हेलो, मैं शंकर ठाकुर बोल रहा हूँ।
अरे शंकर ठाकुर, क्या चल रहा है तुम्हारे वहां? मेरी याद कैसे आई?
बस यूं ही अपने गांव से एक लड़का आया है, वो कहता है वो तुम्हें जानता है।
अच्छा, कौन है वो?
खुद ही बात कर लो।
हाँ हाँ।
हेलो अंकल, मैं प्रणीत बोल रहा हूँ। कैसे हैं आप?
मैं एकदम बढ़िया हूँ, पर अपने पापा का नाम क्या बताया?
आपको बता के कोई फायदा नहीं होगा।
ऐसा क्यों कह रहे हो?
दीवारों के भी कान होते हैं ना।
हाँ?
पूछ रहे हैं कि मैंने अब तक कितना पैसा कमाया, बता दूं क्या?
नहीं नहीं, बिल्कुल नहीं।
नहीं बताना। अच्छा, मेरे आने का मकसद पूछ रहे हैं तो ऐसे बोलिए ना, बताता हूँ।
पूछ कुछ और रहा हूँ, बता कुछ और रहा है। अजीब लड़का है।
दरअसल इस गांव में मैं एक खाद की फैक्ट्री डालने का सोच रहा हूँ, उसके लिए एक पार्टनर चाहिए। अरे हाँ, याद आया, आप क्यों नहीं बन जाते? आपको पैसा भी नहीं लगाना पड़ेगा।
<laughs> इतना अच्छा ऑफर मना कैसे कर सकता हूँ?
तो मैं बात पक्की समझूं?
फोन काटो।
सर, डील होने वाली है।
ये क्या बात हुई? तुमने पहले सौदा हमसे तय किया, अब किसी और को पार्टनर क्यों बना रहे हो?
मैं उन्हें पहले से जानता हूँ ना।
कारोबार जान पहचान वालों के साथ करोगे तो बर्बाद होके रह जाओगे तुम। पार्टनर हमेशा अजनबी होना चाहिए, क्या कहते हो?
हाँ सही कह रहे हैं आप, इन्हीं के साथ सौदा कर लीजिए, ये लोग अच्छे लोग हैं।
ठीक है प्रसाद जी, अगर आप जोर दे रहे हैं तो मैं इन्हें पार्टनर बनाता हूँ।
ये हुई ना बात। इसे अंदर ले जाकर ठूस ठूस के खिलाओ। जाओ जाओ बेटा, जाओ।
आ जा।
अरे शंकर ठाकुर, मैं गांव के लड़के से काम की बात कर रहा था कि आवाज बंद हो गई, उससे बात करवाओ ना।
अगर फिर से यहाँ फोन किया तो तुझे काट दूंगा।
<laughs> देखा कैसा उल्लू बनाया मैंने, उनके चेहरे देखने लायक।
तो पकड़वा दिया था हमें।
क्या प्रसाद जी, जब भी कुछ करता हूँ खुश ही नहीं होते हो।
अगर दोबारा ऐसा हुआ तो इन लोग मेरी जान निकाल लेंगे। अब यहाँ से निकलने का प्लान बता Venkatesh.
लेकिन उससे पहले मुझे इस घर का प्लान चाहिए।
घर का प्लान क्यों चाहिए?
वो बाद में बताता हूँ।
अरे बताना वेंकी।
अभी तुम्हारा शक दूर करता हूँ। ये लड़का जो अभी गया, उसे कुछ देर पहले वहां तो तुम प्रणीत कह रहे थे और यहाँ Venkatesh कह रहे हो, ये मामला क्या है?
उसका निकनेम है Venkatesh. तुम्हारा कोई बचपन में रहा होगा ना, जैसे कपिल देव का कप्पू और धवन को गब्बर, और तुम्हें भी तो चिंदी बुलाते हैं।
मान लिया कि लोगों के निकनेम होते हैं, पर सलमान को डुग्गू और ऋतिक को सल्लू तो नहीं कहोगे ना? करिश्मा को बेबो और करीना को लोलो तो नहीं कहोगे ना? तुम्हारी इन ऊट पटांग बातों पर मैं यकीन नहीं करने वाला। एक नंबर के झूठे हो, फरेबी, धोखेबाज हो तुम, दगाबाज हो।
ये आपकी इतनी बेइज्जती कर रहे हैं और आप खड़े खड़े मुस्कुरा रहे हैं।
ये मुझ पर नहीं बरस रहे हैं, ये जिनको बोल नहीं सकते ना उनका सारा गुस्सा, सारी भड़ास मुझ पर उतारते हैं ये।
ओ, चालू रखो फिर तो।
खा पी कर बदन तो बढ़ा लिया तुमने, पर दिमाग नहीं बढ़ाया। धरती के बोझ। अब खड़े क्या हो? ये मैं तुमसे कह रहा हूँ, प्रसाद से नहीं।
गुरुजी,
मैं भड़ास निकालता हूँ, ये बताने की क्या जरूरत थी?
गुरुजी, मुझ पर गुस्सा निकालने के बजाय अपने जीजाजी को सब सच बता दीजिए, जायदाद के कागजात मिल जाएंगे।
वो फिर भी मुझ पे यकीन नहीं करेंगे। हमें कोई पक्का सबूत ढूंढना होगा। अब उन दोनों पर नजर रखनी होगी।
हाथ हटाइए अपना।
नाराज हो गए चेले।
गौरी उमा शंकरी कौमारी निगमार्थ गोचरकरी ओंकार बीजाक्षरी मोक्षद्वार कवाटपाटनगरी काशीपुराधीश्वरी।
भिक्षां देहि कृपावलंबनकरी मातान्नपूर्णेश्वरी।
हेलो, मैं कितना खुशनसीब हूँ।
वो क्यों?
जब मैंने पूजा को पहली बार देखा था तो मुझे मेरी सपनों की रानी याद आ गई थी, और ये तो बिल्कुल मेरी ही तरह भगवान में आस्था रखती है। आप कितने अच्छे हैं, आप कहाँ थे?
उनको सुनाई देगा। चल यहाँ से, कोने में चल, कोने में चल।
दाल तड़का नहीं बनाया?
नहीं बेटा, आज उपवास है ना, तो खाना बनाने में टाइम लगेगा।
बहुत अच्छे, और मैं भूखा मरूं?
अरे बेटा, अभी जो है वो खा लो ना।
चुप रहिए।
अरे बेटा
तुम ही खा लो।
क्या बात है माँ जी, ये इतना गुस्सा होके क्यों चला गया?
आज पूरा खाना नहीं बनाना इसलिए गुस्सा हो गया।
तो क्या हुआ, माँ के साथ ऐसे थोड़ी बात करते हैं।
इस घर के सारे मर्द औरतों से ऐसे ही पेश आते हैं। तुम्हें तो पता है ना कि आज घर में पूजा रखी है, तो सोचा था सब मिलकर खाना खाएंगे। लेकिन सच कहूँ तो बेटा, यहाँ हमारे जज्बातों की कोई कदर नहीं है।
कितनी दुखी है बेचारी माँ, कोई माँ के ऊपर ऐसे चिल्लाता है?
उस बेवकूफ को जाने दो। ऐसे वक्त पर तुमको क्या करना चाहिए पता है?
क्या करना चाहिए?
इस मौके का फायदा उठाकर दीदी के साथ खाना।
बकवास आइडिया।
तो फिर अब तुम क्या करोगे?
देखते जाओ।
मेरे पेट में घोड़े दौड़ रहे हैं।
मेरे पेट में भी हाथी दौड़ रहे हैं। थोड़ा इंतजार करो, छोटू को बाहर भेजा है, बस वड़ा पाव लेकर आता ही होगा।
हेलो आनंदराव जी, मैं प्रणीत बोल रहा हूँ। आपको याद है ना, मैंने वो नई फैक्ट्री की बात की थी, उसी के बारे में कुछ कहना चाहता हूँ। सोच रहा हूँ कि इन लोगों से सौदा ना करूं। मनपसंद खाना ना मिले तो अपनी माँ की बेइज्जती करते हैं, मिलकर एक साथ खाना भी नहीं खाते। अब आप ही बताइए, ऐसे लोगों से कैसे सौदा करूं? मेरा भरोसा कीजिए, मैं आपसे कह रहा हूं ना, इस बार सौदा आपके साथ ही करूंगा।
देखा जीजा कितना नालायक है, कैसे इसकी प्राइवेट बातें छुप छुप कर सुन रहा है।
जैसा आप कहें, रखता हूं।
फोकट कहीं का सारा खेल बिगाड़ दिया तूने। एक दिन वड़ा पाव नहीं खाता तो तू मर जाता।
वड़ा पाव को मारो गोली, डील की बत्ती जलाओ।
लीजिए, आप भी लीजिए। नहीं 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 नहीं,
अच्छे से खाओ, कितनी दुबली हो गई हो।
थोड़ा सा ये लीजिए।
आगे आगे अरे तुम सब भी भूखी हो ना, उपवास तोड़ो और खाना खाओ।
मैं लाती हूँ।
देखो वक्त क्या हुआ।
आप खा लीजिए, हम लोग बाद में खाएंगे।
ये क्या?
बोलो बेटा।
आपने भी करवा चौथ का व्रत रखा है?
सिर्फ करवा चौथ ही नहीं, मैं तो सारे के सारे उपवास रखता हूँ, अपने हाथों से बना के सबको खिलाता हूँ।
माँ, बदतमीजी से बात करने के लिए मुझे माफ करना।
कोई बात नहीं बेटा, तुम खाओ।
लो, और लो ना।
ये क्या दादाजी, आप तस्वीर को खाना खिला रहे हैं?
ये तस्वीर नहीं बेटा, इसमें मेरी बीवी मौजूद है, वो मेरे हाथ से ही खाती है। तुम थोड़ी देर से आए हो, वरना ये 1 किलो रसमलाई पहले से निकल चुकी है। जिंदा थी तब 2 किलो खाती थी।
मुझे लगा कि आप जज्बातों की कदर नहीं करते, इसलिए मैंने आनंद अंकल से सौदा कर लिया।
तुम उस फटीचर से बात मत करो, कारोबार के लिए हम है ना, माला माल हो जाएंगे हम।
तुम भी हमारे साथ बैठो, आओ।
आप खाइए, मुझे एक जरूरी काम है।
देखा कैसे सबको लाइन पे ला दिया।
शुक्रिया।
शुक्रिया क्यों बोल रही हो? तुम्हारी एक मुस्कान के लिए मैं इतना तो कर ही सकता हूँ। ये लो।
ये क्यों लेकर आए?
मैंने सोचा पूरा परिवार मिलके खा रहा है तो हम भी साथ में खा लेते हैं। आओ ना, साथ में खाते हैं ना।
लेकिन
साथ में खाने से प्यार बढ़ता है।
बेटा पूजा
आ गया फिर से कबाब में हड्डी। चीयर्स। अब खाना खाने में मजा आएगा। चलो चलो खाओ।
क्यों पूजा, हाथ से बना खाना खिला के तू उसे अपना कायल बना रही है? पूजा
मुझे तो कुछ समझ नहीं आ रहा। उसका मेरे लिए पागलपन बढ़ता ही जा रहा है। जब सच्चाई पता चलेगी तब क्या होगा?
इतना मत सोचो पूजा, काम तमाम होने के बाद हम उसे लात मार देंगे।
अब ये हिसाब देखिए,
कितने मतलबी इंसान है, आपको शर्म नहीं आती?
शर्म बेच खाई है मैंने, इमोशनल मत हो, सब कुछ ठीक हो जाएगा।
काम तमाम होने की बात कर रहा है ये, पर किसका काम तमाम?
हम अपना काम करते हैं ना।
मेरा रास्ता छोड़ो।
पहले एक किस दो फिर जाने दूंगा।
कितनी घटिया सोच है। चलो हटो।
उसमें क्या घटिया है? मैं तुम्हारा होने वाला पति हूँ।
क्यों जबरदस्ती कर रहे हो?
पहले एक किस दो, उसके बाद छोड़ दूंगा।
छोड़ो मेरा हाथ।
इतना क्या शर्मा रही हो?
छोड़ो मैंने कहा।
सिर्फ किस ही तो मांगा है। दोनों
बेटा इधर आ।
ठीक को भी अभी कहूँ है।
गधा कहीं का।
जानवर कहीं का।
तुम ठीक तो हो ना पूजा? उसकी हरकतें देख करके मुझे भी गुस्सा आ रहा था। जी कर रहा था कि उसका खून कर दूं। जल्दी ही संजू का काम तमाम कर दूंगा।
प्रसाद चाहता है कि वो इसका काम तमाम करे और ये संजू का काम तमाम करना चाहता है। बात समझ में आई चेले?
हमको अपना काम तमाम करना है गुरुजी।
अरे दिमाग लगा बेवकूफ, समथिंग is going wrong. कुछ तो है चेले। अब बस एक सुराग हाथ आ जाना चाहिए। हाँ आ गया आ गया।
उसकी फैक्ट्री का काम तमाम होने तक हम उसके सारे नखरे झेलेंगे, क्या कहते हो?
सही कहा।
हाँ।
जीजा जी क्या बात है, सबने नए कपड़े पहने हैं, मजेदार खाना बना है।
अबे गधे, प्रणीत आनंद राव से फोन पर बातें कर रहा था कि वो सौदा उनसे पक्का कर लेगा।
इस फोन से?
और कितने फोन है?
जीजा जी एक चौंकाने वाली खबर दूं आपको?
जल्दी बको।
पिछले 2 दिन से ये फोन डेड है और इसकी कंप्लेन भी की थी मैंने खुद। क्यों चले?
हाँ गुरुजी।
उसने फोन पर बात करने का नाटक किया और आपने मान भी लिया। वो लड़का प्रसाद के साथ मिलकर हम सबको बेवकूफ बना रहा है।
क्या? ये क्या कह रहे हो?
सच कह रहा हूँ, चाहो तो चेक कर लो। अगर मेरी बात झूठ निकली तो मुझे इस घर से निकाल बाहर करना। चेक कर लो। क्यों चले?
हाँ गुरुजी।
हेलो,
मैं बब्बनपुर से आनंद राव बोल रहा हूँ, जरा प्रणीत को फोन देंगे?
ठीक है, जरा आप एक मिनट लाइन पे रहिए। वही आनंद राव है।
आनंद राव? मुझे फोन दो।
पहले ये पता लगाते हैं कि उसका यहाँ फोन करने का इरादा क्या है, फिर बात करते हैं।
वो छोड़िए, वहां देखिए।
एक पैर कब्र में है पर हरकतें तो देखो।
हेलो, मैं प्रणीत बोल रहा हूँ। आनंद राव जी, कहिए क्या बात है?
ऐसा लगा कोई बैल दौड़ रहा हो।
<laughs> वो क्या है कि मैं दौड़ के आया, इसलिए आपको ऐसा लगा होगा।
प्रणीत, तुम्हारी आवाज बदली क्यों लग रही है?
क्योंकि मैं अपनी आवाज बदल रहा हूँ रे।
मैं कुछ समझा नहीं प्रणीत।
दरअसल बात यह है कि कल मैंने कुछ ज्यादा ही भजिया पाव खा लिए थे, इसलिए मेरा गला बैठ गया, बाकी कुछ नहीं अंकल। अच्छा, वैसे आपने फोन क्यों किया अंकल?
बताता हूँ, पर तुम्हारे पास वो गधे तो नहीं है?
कौन गधे अंकल?
अरे वही दादा ठाकुर और उसका बाप।
बुजुर्गों के लिए जरा इज्जत से बात करो ना अंकल।
इसमें क्या है, जो सच है वही तो कह रहा हूँ। तुम इस बात से वाकिफ नहीं हो, शंकर ठाकुर एक नंबर का बदमाश और लुच्चा है। दूसरों के पैसों पर कुंडली मार के बैठता है। उनके साथ कारोबार करने वालों ने अपनी लुटिया डुबो दी है। उन बेईमानों को छोड़ो और मेरे पास आ जाओ।
ये बकवास मत कर।
क्या हुआ प्रणीत बेटा?
मैं कोई प्रणीत वणीत नहीं हूँ, मैं दादा ठाकुर हूँ। मिमिक्री कर रहा था। कान खोल के सुन ले, आइंदा तूने प्रणीत को फोन किया तो तेरे छोटे छोटे टुकड़े कर दूंगा और उनके भजिए बना के खा जाऊंगा। रख फोन। फोन बंद था ना?
बच गया। सच कह रहा हूं, मैंने खुद कंप्लेन की थी।
हम दोनों के बीच में फूट डालने की कोशिश कर रहा है। तेरे भी भजिए बना दूंगा मैं, बेवकूफ।
चले बताओ, ये हमेशा ऐसा क्यों करते हैं?
आप उन्हीं से पूछ लीजिए ना।
हेलो
हेलो, ये फोन खराब है, ऐसी कंप्लेंट रजिस्टर हुई थी। आपका फोन 1 घंटे पहले ही दुरुस्त हो गया।
नसीब ही खराब है, वरना इतनी जल्दी कंप्लेन सुनी जाती। चलो हम अपना काम करते हैं।
अबे ओ, तुझे पहले से पता था फोन डेड है, मुझे क्यों नहीं बताया?
आपको टेंशन में डालने के लिए।
अबे तू तो बड़ा खूंखार आदमी है यार। इसके बाद अगर ऐसा कुछ हो तो इतला कर देना वेंकी।
पक्का बता दूंगा, रुकिए। ये पता है क्या है?
भूतिया हवेली है।
अरे नहीं, ये इस घर का नक्शा है। ठीक से देखो, मैंने इस घर से भागने की पूरी प्लानिंग कर ली है और मैंने इस नक्शे को पूरी तरह समझ लिया है। हाँ, कुछ डाउट्स हैं, एक बार वो क्लियर हो गए उसके बाद हम भाग जाएंगे।
और तुम्हारे बाकी के शक कब दूर होंगे?
अरे ये दिमागी काम है, इसमें 1 महीना लग सकता है, चाहे तो 6 महीना भी लग जाए।
तब तक तो हमारी कबर खुद जाएगी। तुम्हारा ये प्लान भाड़ में जाए। इसी रात हमें यहां से फरार होना है। अब जैसा मैं कहूं वैसा करना, समझे?
प्रसाद जी एक बार कोशिश करके तो देखिए।
खामोश।
ये क्या लगा रहे हैं प्रसाद जी?
हिलने डुलने ऑयल जहां बोला वहीं लगाना है।
पूरे बदन में लगाना है?
मेरी बांह पे लगाओ।
हाँ, ये क्या था?
ऐसे ही फिसलना है ताकि पकड़े ना जाए।
क्या चोर दिमाग है आपका।
बड़बड़ बंद करो और चप्पलें छोड़कर चलो।
लेकिन चप्पलों के बिना कैसे चलूं?
चप्पलों के बिना कभी नंगे पैर नहीं चले हो क्या? जल्दी चलो, नहीं तो तेल की खुशबू आ जाएगी। चलो।
ए, कौन इतनी रात को शोर मचा रहा है?
चुप चुप चुप, मैं संभालता हूँ, मैं संभालता हूँ।
यार ये बिल्लियां भी सोने नहीं देती।
एक और टैलेंट दिखाता हूँ।
अरे नहीं नहीं, मत कर मत कर मत।
अरे रुको तो सही, देखो।
ये बिल्ली का तो आज मैं कत्ल कर दूंगा। अब शोर नहीं मचाएगी।
रुक जा, हम आगे चलेंगे और तुम पीछे आओ।
अब कौन है इतनी रात गए?
अबे आधी रात को फोन क्यों किया?
मैंने सपना देखा तुम एक घर में चोरों की तरह घुसे हो और किसी ने तुम्हारे सिर पर जोर से लोटा फेंक कर मारा। मुझे तुम्हारी चिंता हो रही है।
तेरा सपना सच निकला मनहूस।
उठ उठ,
क्या हुआ?
वहां देख,
फोन रख।
मंगू भैया का फोन है, मुझे बात करनी है।
हाँ, चल चल चल।
देख ली ना इनकी असलियत। आज इन्हें रंगे हाथ पकड़ेंगे। चल।
हाँ।
ओए चेले, जरा ध्यान से सुन।
हाँ गुरुजी।
आज रात कैसे भी मुझे कागजात लेकर यहां से निकलना है, समझ गया? कहाँ गए? कहाँ चले गए? आप कहाँ से आए? आपको सुनाई देता है?
मुझे सुनाई देता है।
क्या सुना आपने?
कागजात लेकर भागेगा यहां से।
अरे अरे अरे, उसे क्यों मार रहे हो? अरे अरे अरे, मत मारो जीजा जी।
चलो यहां अंदर।
अबे हंसना बंद कर, चल यहाँ से। चल चल चल। अरे वो देख, वो जल्लाद घूम रहा है।
वो हर रात ऐसे कुत्ते छोड़ता है। वो बड़ा कुत्ता दिखता खतरनाक है, लेकिन काटता वाटता नहीं है वो। पर वो जो सफेद कुत्ता बैठा ना शांत सा, वो जरूर काटेगा। और इसकी एक खासियत है, जो पसंद आए उसे काटता नहीं, काट लेता है।
हाँ, क्या है? नहीं आए तो
काटने वाले भौंकते नहीं और भौंकने वाले कभी काटते नहीं। ये लो, उसने सफेद वाले को खोला। अब तू उस तरफ जा, मैं इस तरफ जाता हूँ। बाप रे, क्या होगा?
ओके ओके ओके। मैं दाईं तरफ नहीं बाईं तरफ भागता हूँ। मत आना मत आना, मैं वेजिटेरियन हूँ, मत आना। रुक जा, देख मैं चला, मत आना मत आना मत आना, मैं उपास हूँ।
अब भी इसको मजा चखाता हूं मैं। अब देखता हूं ये बाहर कैसे आता है। अरे प्रसाद जी कहाँ चले गए?
नहीं नहीं नहीं, छोड़ दे। अरे नहीं नहीं, अरे नहीं, अरे देख, अरे देख, मैं इकलौता हूँ।
प्रसाद जी, प्रसाद जी,
अरे तुझे तेरे बाल और बच्चों की कसम।
प्रसाद जी,
अबे देख क्या रहा है, आ जल्दी जल्दी आ।
आप आ जाओ बाहर।
अरे जल्दी आ, जल्दी आ, छुड़वा मुझे। अरे तुझे अपनी माँ, तेरी बहन, तेरे चाचा, तेरे मामा की कसम, छोड़ दे मुझे, छोड़ दे बेटा, छोड़ दे, छोड़ दे, छुड़वाना है कि छुड़वाना मुझे।
एक मिनट, मैं आता हूं, मैं आता हूं। आप बिल्कुल डरो मत, मैं इसके चेहरे पे ये मंकी कैप डाल देता हूं।
अरे मैं तो चला।
अब ये यहीं पर रहेगा। पूजा
पूजा, क्या हुआ?
कहां चले जा रही है? पूजा का रूम नहीं है, शंकर ठाकुर का है।
फिर किसका है?
बंद कर।
चल निकल यहाँ से।
अबे कौन है?
अरे यार, इस फोन को तो साइलेंट पर करते। अब मर गए, अब क्या होगा? तेरी वजह से, तेरे फोन की वजह से।
कौन है यहाँ पर?
एक किस दे दो पूजा। पूजा सिर्फ एक किस दो ना।
ये गधा नींद में बड़बड़ कर रहा है।
बच गए।
इतना नाटक क्यों करती हो पूजा?
ए, चलो उठ, कोई दूसरे कमरे में जाके सो।
कौन है बे? नहीं, मुझे और कहीं नींद नहीं लगती।
और तेरी बड़बड़ से मेरी नींद खराब हो रही है।
लात क्यों मार रहे हो?
चल जा यहां से।
जा रहा हूं ना।
इसको किस चाहिए था ना,
मैं जा रहा था ना, फिर क्यों मारा आपने?
मैंने कब मारा? तू बहुत नींद में है, जा यहां से।
खुद का तो नींद में हाथ पैर चलते रहता है, दूसरों को बोलते हैं।
इसका मैं मुंह तोड़ देता हूं।
उसकी धुलाई क्यों की?
अरे पूजा के साथ बदतमीजी कर रहा था ये।
अब गुस्सा छोड़, हमें पूजा को ढूंढना है। तू वहां पे देख, मैं यहां पे देखता हूं। पूजा,
ये टिंगू फिर से फोन को साइलेंट करना ना भूल गया हो। कहीं बच गया तो हम पकड़े जाएंगे, देखना पड़ेगा।
पूजा, कौन आ गया?
प्रसाद जी, प्रसाद जी,
क्या बाबू कर रहा है?
आप यहां लटके हुए क्या कर रहे हैं?
अरे मैं वर्जिश कर रहा हूं, मुझे बचाना करे।
आ जाओ ऊपर, आ जाओ, आ जाओ, आ जाओ, हाथ दो, दूसरा दूसरा हाथ, दूसरा हाथ दीजिए, ऊपर ऊपर आ जाओ। ओ, गिर गए, गिर गए। मैं आता हूं, आप रुकिए।
जल्दी आ।
तो आप गोबर में गिर गए, बहुत बदबू आ रही है। आ जाओ, आ जाओ, आ जाओ, आ जाओ, ऊपर ऊपर। भगवान भी आपको कौन से जुर्म की सजा दे रहा है ये। आ जाओ, आ जाओ, अरे आ जाओ। अरे क्यों शोर मचा रहे हो?
देखा नहीं तुझे? मैं
ओ, मैंने देखा ही नहीं बिल्कुल। आपको तो बहुत चोट लगी है। यहाँ आ जाओ, यहाँ आ जाओ, पीछे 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 बैठो, मैं देखता हूँ। शांत शांत।
मर गया।
बहुत दुख हो रहा है मुझे, आप मेरी मदद कर रहे हो, मैं आपको इतना दुख दे रहा हूँ। नहीं, कैसी बातें कर रहे हो, मैं सच में रो रहा हूँ।
सच सच रोया झूठ मूठ? अच्छा ठीक है, रोते रहे।
आपकी तकलीफ मुझसे देखी नहीं जा रही, रोते रोते मेरा गला सूख गया है।
बाबा,
पानी चाहिए। हाँ, मिल गया पानी।
अरे बर्दाश्त नहीं हो रहा नहीं।
पानी बहुत गर्म है।
अरे जो भी है, घटक जा घटक जा।
ठीक है।
वेंकी, वेंकी निकलते यहाँ से, चल जल्दी जल्दी चल चल। चुड़ैलों की तरह मुंडी क्यों घुमा रहा है तू?
कैसे हो फटीचर चाचा?
आपने नींद में चलना कब से शुरू किया?
पूरे होश में चल रहा था, तू जा यहाँ से।
बेवकूफ इंसान।
ये नाक इतनी लाल क्यों है?
वो पिंपल आया है मेरे नाक पे।
कल आप कहाँ चले गए थे? मेरे पानी पीने के बाद आप दिखे ही नहीं।
पानी नहीं, वो दारू थी।
हो, अब समझ में आया। इसका मतलब मैंने नशे की हालत में आपकी सुताई कर दी। ओह, मुझे और पूजा को मिलाने के लिए आप इतनी कुर्बानियां दे रहे और मैंने आपके ऊपर हाथ उठा दिया।
अरे खामोश हो जा, खामोश हो जा मेरे बाप। सुन लिया ना तो आफत आ जाएगी।
सुन लिया।
क्या हुआ?
ये क्या चल रहा है? तुम दोनों एक दूसरे से प्यार करते हो और हमसे ये बात छुपाई?
बात कुछ और है माँ, मैं आपको अभी सब कुछ बताती हूँ।
नहीं रुको पूजा, आपके सारे सवालों के जवाब मैं देता हूँ। दरअसल मेरा असली नाम प्रणीत नहीं है।
हाँ?
मेरा असली नाम है Venkatesh. मेरे मरहूम पिताजी का नाम है चंद्रशेखर राव और मेरी मरहूम माँ का नाम जानकी देवी। मेरी पैदाइश हैदराबाद की है। जिस इलाके में पला बढ़ा वहां सब लोग एक साथ मिलजुल कर रहते हैं।
अरे Venkatesh, ये कोई टीवी सीरियल नहीं है भाई, जल्दी से बताओ ना तुम।
टीवी सीरियल्स में सच्चाई नहीं होती है प्रसाद जी, इसलिए सब कुछ डिटेल में बताना होगा। हाँ तो मैं कहा था?
डिटेल में बता रहे थे।
हाँ, मेरे इलाके का नाम है आनंद नगर कॉलोनी। जैसा जगह का नाम वैसे ही वहाँ के लोग सब खुश रहते हैं। एक दिन की बात है कि उठिए प्रसाद जी, मेरी कहानी बस इतनी ही थी।
इतना ही?
वक्त कम था इसलिए मैंने जल्दी में बताई।
जल्दी में बताया, बचे हुए बाल भी जाते जाते बच गए।
एक मिनट, आपको अब तक की कहानी समझ में आ गई? अब आगे की सुनो। दिल धड़के प्यार में, इसकी कहानी मालूम है?
अब उसकी स्टोरी मत सुनाना।
आप चुप रहेंगे?
हाँ।
उस पिक्चर का हीरो हीरोइन से शादी करता है सबके इजाजत लेके। मैं भी पूजा से ऐसे ही शादी करूंगा। पर इस घर के मर्द जो है उनमें थोड़ी अकल कम है, उन्हें समझाना नामुमकिन है। इसीलिए प्रसाद और मैं मिलके यहाँ से भागने का प्लान कर रहे हैं। क्यों, मैं ठीक कह रहा हूँ ना प्रसाद जी?
मुझे खुशी है कि मेरी बेटी की शादी एक अच्छे इंसान से होगी। एक माँ और क्या चाहेगी बेटा।
पूजा मेरे लिए मेरी बेटी से बढ़कर है बेटा, इसकी खुशी में मेरी खुशी है।
पर कल से तो घर में शादी की तैयारियां शुरू हो रही हैं।
अब वो सब मैं संभाल लूंगा, बस मुझे आप लोगों का साथ चाहिए, खासकर पूजा का। देखो पूजा, तुम बस ये जताना कि तुम शादी से बहुत खुश हो। जब उनको एक बार तसल्ली हो जाएगी तब हम बड़े आराम से भाग जाएंगे। ठीक कह रहा हूँ मैं?
ठीक है।
ठीक है।
इस 10,000 का हिसाब कहाँ है?
का बिल भरा था जीजाजी, रसीद है मेरे पास।
आपके हिसाब को मारो गोली। शादी का घर है, ऊपर दुल्हन मुंह फुला के बैठी है, नीचे दूल्हा मुंह फुला के बैठा है। आनंद राव जी यहाँ होते तो देखिए अंकल, शादी वाले घर में अगर मायूसी फैली हो तो अपशकुन होता है और उसका असर कहीं ना कहीं मुझ पर भी तो आएगा ही ना।
उन्हें फिर क्यों याद किया? ये दकियानूसी बातें हैं, अब तुम ही बताओ हम क्या करें?
हमें शादी का मजा लेना चाहिए।
हाँ क्यों नहीं, तुम कहते हो वैसा ही होगा।
ये क्या बात हुई, सब औरतें कामकाज में लगी हुई हैं। चाचा जी कुछ धमाल होना चाहिए।
काम वाम छोड़ो, धमाल करो, क्योंकि शादी वाला घर है।
हाँ, ये हुई ना बात, तो शुरू हो जाओ।
तुम ही बताओ बेटा।
पम पम पम।
अब मैं जो कदम उठाने जा रही हूँ उसके लिए मुझे हिम्मत दीजिए भगवान।
बेटा, भगवान से क्या मांगा तुमने?
यही कि आज Venkatesh को सारी सच्चाई बता दूंगी,
क्या कहा तुमने? अगर उससे सच्चाई पता चल गई ना तो वो हमारी मदद नहीं करेगा।
चाहे वो मेरी मदद करे या ना करे, मुझे उसे सब सच बताना है।
हाँ? सही कहा बेटा, तुम जैसे सच्चे दिल वाले सच्चाई के रास्ते पे ही चलते हैं, मगर तुम उससे कुछ नहीं कहोगी। तुम्हें भगवान की सौगंध। देखो, तुम्हें अच्छा लगे या ना लगे, लेकिन अगर तुमने सच सच बताया तो वेंकी भी तुम्हारे घर वालों के सामने सच उगल देगा, कुछ नहीं छुपाएगा। तुम्हारी तो शादी हो जाएगी, लेकिन मेरी अर्थी उठेगी। इसलिए मैंने तुम्हें भगवान की सौगंध दिलाई है, मुझे माफ कर देना।
भाई, गुरु रेड्डी जेल से छूट गया है। वो आपको देखकर ही आप पर हमला करेगा।
उस बुज़दिल में इतनी हिम्मत नहीं कि मेरा बाल भी बांका कर सके।
ये गुरु रेड्डी जेल क्यों गया था? बरसों से नहाया नहीं लगता है।
भाई ठीक से फैसला किया ना, वो शंकर बहुत ही खतरनाक है।
जिनकी आंखों में खून होता है वो फैसले नहीं बदला करते। ये देख, कल वो इसी रास्ते से गुजरने वाला है ना, मैंने इसी जगह पर उसके मौत का सामान बिछा कर रखा है। जैसे ही उसकी गाड़ी इसके ऊपर से गुजरेगी तो धड़ाम। हथियार निकालो, शंकर ठाकुर के आदमी आ गए।
हेलो
साहब, गुरु रेड्डी के आदमियों ने हमें पकड़ लिया है। आप और आदमियों को भेजो वरना हम और शंकर ठाकुर मारे जाएंगे।
शंभो, अपने आदमियों को ले जाओ और गुरु रेड्डी को खत्म कर दो।
हाँ,
जाओ, जल्दी जाओ, निकलो।
तू चाहे कितना भी भाग ले, तुझे अपनी मौत सामने खड़ी मिलेगी।
मुझे छोड़ दे शंकर, तू ऐसा नहीं कर सकता, तू मुझे नहीं मार सकता।
खोलो खोलो।
ये किसने किया?
क्या बताऊं हुआ ये?
दादा ठाकुर साहब, गुरु रेड्डी के आदमियों ने हमें पकड़ लिया, आप आदमी भेजिए।
प्रणीत और प्रसाद ने। अरे छोड़ो छोड़ो, पूजा को ले गए।
बांध दे, जल्दी कर, जल्दी जल्दी।
बैरागी, वो तीनों जहां कहीं भी हो उन्हें घसीट कर मेरे पास लाओ।
देखा प्रसाद जी, इसे कहते हैं प्लान, वरना आपका प्लान टाए टाए फिस। ना कोई पीछा कर रहा है, ना ही मौत का डर है। शांति से मंजिल की तरफ बढ़ रहा है।
ए भाई, पीछे सफेद गाड़ियों की फौज है, पीछे हमारी मौत है Venkatesh.
हमारे साथ रेस कर रहे होंगे। इतने डरते हो?
तुम्हारी बातों में आके मैंने अपना सर भी ओखली में डाल दिया। अभी जल्दी करो, कुछ भी करके इस गाड़ी को उड़ाओ मेरे बाप।
अरे मुसीबत आई है तो उसका सामना सीना तान के करो। जल्दी से सीट बेल्ट पहनो और पूजा तुम भी।
अरे अरे तेज चला गाड़ी, भगा।
हाँ हाँ चला रहा हूँ, चला रहा हूँ।
अरे जंगल में मंगल थोड़ी करना है।
हाईवे से जाएंगे तो पकड़े जाएंगे, इस रास्ते पे ही बचने का चांस है।
Venkatesh, पीछे सिपाही और दोनों तरफ खाई है।
मुंह बंद रखो नहीं तो इसी खाई में गिर जाएंगे।
अच्छा सुन Venkatesh, मेन रोड पे जाएंगे तो फंस जाएंगे, राइट टर्न ले ले।
प्रसाद जी हम एक राइट ले चुके हैं, फिर से राइट लेंगे तो हम घूम फिर के वहीं पहुंच जाएंगे।
Right is right, always right.
हाँ जानता हूँ राइट राइट होता है।
ले लो।
ठीक है। सर में भेजा है या गोबर भरा हुआ है, मुसीबत में फंसा दिया ना।
कोई भी टर्न ले ले। लेफ्ट टर्न क्यों लिया?
चुप रहने तो यहीं फेंक दूंगा। लेफ्ट ले, राइट ले।
ए, तुम लोग उस तरफ जाओ।
आ जाते हैं।
देखा, बचा लिया ना तुम्हें। मेरी बात सुना करो। इनके बारे में तो मैं भूल ही गया था। चल
अरे अरे यमदूत, चलो निकलो।
आजा,
आगे रास्ता नहीं है, कहाँ जा रहे हो?
बताता हूं, अपना मुंह बंद रखो।
अरे अभी बताओ ना मेरे बाप। चलो पूजा, फुकड़ का खा लेते हैं।
नहीं नहीं, मुझे कुछ नहीं खाना, मैं बाद में खाऊंगी।
कोई बात नहीं, हम उसके लिए पार्सल ले लेंगे।
ठीक है। वेटर क्यों नहीं आया अभी तक?
क्या आप भुक्कड़ों की तरह बिहेव कर रहे हो? किसका फोन है? ओह संजू।
अरे मत उठाना यार।
अरे यार उठाने दे, थोड़ा टाइम पास करेंगे और क्या।
अरे क्या कर रहा है, मरवाएगा तू।
अरे देख देख मजा आएगा।
ये।
कहां छुपा है तू?
कैसी बेवकूफी का सवाल पूछ रहा है। तुझे लगता है कि मैं तुझे बताऊंगा?
पूजा को भगा के तूने अपनी मौत को दावत दी है।
ओ ये डायलॉग बहुत पुराने हो चुके हैं, कुछ नया बोलो।
पूजा को मेरे हवाले कर, तुझे मुंह मांगी रकम दूंगा।
अभी तुझसे कहा कुछ नया बोल, अब तू बासी बोल रहा है। वेंकी नाम है मेरा, बिकाऊ नहीं हूँ। क्यों प्रसाद जी?
मैं नहीं हूँ।
तूने पूजा को भगाया क्यों?
अबे गधे की पूंछ, कैसे सवाल कर रहा है? अबे उससे प्यार करता हूँ। चल तुझे आखिरी मौका दे रहा हूँ, कोई ढंग का सवाल पूछ, नहीं तो फोन काट दूंगा। जल्दी पूछ, जल्दी पूछ, जल्दी पूछ।
गलत फहमी में मत जी, वो किसी और लड़के से प्यार करती है।
सवाल पूछ, बकवास मत कर।
बकवास नहीं, सच है ये। वो प्रसाद तुम्हें धोखे में रख रहा है। सच क्या है वो भी जानता है। चाहे तो पूछ ले।
प्रसाद, पूजा किसी और से प्यार करती है, लेकिन तू मुझसे झूठ बोलता रहा कि वो मुझसे प्यार करती है।
अरे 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 क्या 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 हुआ? ये झूठ है।
ये सच है, मैं तेरी जान ले लूंगा।
हाँ ले लो, ले लो मेरी जान। वो संजू तुम्हारी जान लेने के पीछे तुला है, तुम उसके हाथ नहीं लग रहे हो इसलिए वो तुम्हें भड़का रहा है, और तुम्हें मुझसे ज्यादा उसकी बातों पे भरोसा है। वेंकी, जान जोखिम में डाल के मैं तुम दोनों को मिलाने की कोशिश कर रहा हूं और तुम मुझे मेरी वफादारी का ये सिला दे रहे हो।
मतलब वो मुझसे झूठ बोल रहा था?
तुम्हें अब भी मेरी बात पे शक हो रहा है? तुम मुझ पे शक कर रहे हो, ठीक है, अगर पूजा पे करते ना तो वो कहती तुम बहुत शक्की आदमी हो, किस शख्स से मेरी शादी हो गई, ओ शख्स वो तुम्हारे प्यार को ठुकरा देगी।
मैंने उस झूठे पे विश्वास किया और आप पे हाथ उठाने की गलती की।
पर मैं ये ball to ball, word to word Pooja से कहूंगा।
ऐसा मत करना, उसे कुछ मत बताना। मैं आपके पांव पड़ता हूँ, मुझे माफ कर दो, अपना बच्चा समझ के माफ कर दो ना अंकल, प्लीज माफ कर दो ना।
ठीक है, नेक इंसान हूं इसलिए छोड़ रहा हूं, लेकिन दोबारा ऐसा मत करना।
ठीक है, आप कुछ खा लीजिए ना, खाइए।
हाय अजय, कहाँ हो?
पूजा, मैं तो एयरपोर्ट पहुंच गया हूँ, तुम ठीक हो ना?
हाँ, मैं बिल्कुल ठीक हूँ अजय।
ठीक है, 4 बजे की फ्लाइट है, तुम जल्दी आ जाना।
ठीक है।
Pooja, I love you.
I love you too.
तुम बाहर से लेके आओ।
साथ में चलते हैं।
जो कहा है वो करो।
लेकिन पूजा को कुछ मत बताना।
नहीं बताऊंगा।
अंकल आप?
हाँ?
वो कहाँ है?
उसे उसका कोई पुराना दोस्त मिल गया, वो उसके साथ चला गया। हमें हैदराबाद मिलने का है।
क्या हुआ, गाड़ी चालू नहीं हो रही? आइए आइए, बाहर आइए। हाँ जाइए जाइए। जब भी कोई मुसीबत आए तो भगवान का नाम लेना चाहिए। जय श्री कृष्णा। हाँ देखा, भगवान का नाम लेते ही स्टार्ट हो गई।
चोर स्विच। वेंकी, पहले हम लोग एयरपोर्ट चलते हैं।
एयरपोर्ट क्या काम है?
वो क्या है ना कि पूजा का एक दोस्त यूरोप से आ रहा है, उसे मिलने जाना है।
ओह, हमारी शादी में आ रहा है।
हाँ, ऐसे ही कुछ समझ लो। चलो वहीं चलते हैं।
हाँ ठीक है।
पूजा कहाँ रह गई थी?
हाँ
हेलो,
ये कौन है?
मैं Venkatesh, प्यार से वेंकी कहते हैं। You know ventriloquism, यही मेरा पेशा है और उसे करने में मुझे।
आप पूजा के क्या लगते हैं?
मैं इसका होने वाला पति।
क्या
इसे इतना शौक क्यों लगा?
और नहीं तो क्या, इसे सरप्राइज देनी थी इसलिए इसे कुछ नहीं बताया।
क्या मतलब, क्या नहीं बताया था?
इसे तो कुछ नहीं पता।
तुम इस साइड में आओ, तुम उस साइड चलो।
अरे कहाँ जा रहे हैं? मेरी कहानी है, मेरे सामने सुनाएंगे, मुझे अच्छा लगेगा।
खुद की लव स्टोरी सुनना शाप होता है बे। चलो आप कोने में।
ये तुम्हारा बेस्ट फ्रेंड है?
हाँ।
इसे हमारी लव स्टोरी पसंद आएगी।
यही है पूरी कहानी।
ओह,
उसे फरेब में रखकर उससे सच छुपा रहे हैं हम।
पक्का इतना ही है ना?
इतना क्या काम है? वहां जाकर हम उसे किसी बहाने से यहाँ से भगाते हैं, उसके आने से पहले गायब। ठीक है, Come on.
ठीक है।
दोनों आ रहे हैं। हाँ तो सुनी स्टोरी?
हाँ सुनी ना, ठीक ठाक ही थी।
कैसी लगी? ठीक ठाक। अरे हम दोनों कितनी मुश्किलों से यहाँ तक पहुंचे।
अरे क्या वेंकी, गुजरी बातों को दोहराना बंद करो, बाजू वाले के सर में दर्द हो रहा है। जाओ इनके लिए टैबलेट लेकर आओ।
मुझे जाने की क्या जरूरत है, हम लोग जा रहे हैं, रास्ते में खरीद लेंगे। क्यों?
अरे समझा करो यार, अपनी मत चलाओ और जो कहा है वो करो।
हाँ
ठीक है, तुम मेरा यही इंतजार करना, मैं बस यूं गया और यूं आया।
पूजा चलो निकलते हैं।
रुक जाओ, उसके एग्जिट के बाद एग्जिट करेंगे ताकि वो यू टर्न न ले सके।
ओह
वेंकी,
क्या हुआ?
मुझे माफ कर देना।
माफी किस बात की मांग रही हो तुम? तुम्हारा फ्रेंड मेरा फ्रेंड, मैं बस यूं गया और यूं आया।
हाँ, बला टली।
फ्लाइट का वक्त निकला जा रहा है।
चलो पूजा चलते हैं। पूजा को पता है कहीं से जुगाड़ करके पैसे लौटाने हैं।
हो जाएगा। ए, कौन हो तुम? क्या चाहिए तुम्हें?
अजय,
चल
आज ड्राई डे, कल फ्राइडे, तेरा काम हो जाएगा।
ए, इस लगेज को साथ
गाड़ी में। ए, पूजा को छोड़ो, छोड़ो उसे। पूजा।
चीर डालो इसे।
बाप रे, मम्मी। पूजा को मुझसे दूर करने के लिए झूठ बोला था ना? अभी तक कोई पैदा नहीं हुआ जो मुझे मेरे प्यार से दूर कर सके। मैं पूजा से प्यार करता हूं और उसी से शादी करूंगा, समझ गया तू? अगर पूजा और मेरे प्यार के बीच में कोई आया तो चीर दूंगा उसे। चलो पूजा।
अरे जरा सुनो नहीं,
ये तू क्या बोल रहा है?
पूजा किसी और लड़के से प्यार करती है, ये खबर बिल्कुल झूठी है पापा। पूजा जिससे प्यार करती है वो Venkatesh ही है।
हमारी फ्लाइट तो छूट गई है, अभी हमें कहां ले जा रहा है?
हम लोग कहाँ जा रहे हैं?
चुप बैठो, एक आवाज नहीं। सबके सब मक्कार मुझे मेरी पूजा से जुदा करना चाहते थे। और पूजा और मेरे बीच कोई आया तो उसे छोड़ूंगा नहीं, उसे काट दूंगा, जला दूंगा, कच्चा चबा जाऊंगा। ओह Venkatesh, Venkatesh, शांत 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 हो जा। ए, चुप रहो।
अब तक तुम लोगों ने सिर्फ मेरे बारे में जाना है, अब मेरे परिवार वालों से भी मिल लो। आओ।
अरे वाह, कितनी खूबसूरत हम सफर चुनी है इसने अपनी जिंदगी के लिए।
इसी के लिए बनी है, दोनों साथ में अच्छे लग रहे हैं।
ये कितनी खूबसूरत है, कहीं से मेरी ही नजर ना लग जाए।
ए, ये सब क्या है?
मुझे भी नहीं पता।
अरे बेटा, अपनी रानी को अपना शीश महल तो दिखाओ।
आओ चलो।
सुनो। पूजा।
अरे रुको, तुम दोनों वहां जाकर क्या करोगे? हे भीमा, इनके रहने का इंतजाम अपने गोदाम में कर दे।
आओ, अपना दाहिना पैर अंदर रखो। आ जाओ, बहुत शर्मीली है, आ जाओ अंदर। <laughs> तुमने बिल्कुल सही लड़की चुनी है, मुझे ऐसी ही बहू चाहिए थी। खड़ा क्या है, जा इसे अपना नया घर दिखा।
पूजा, जब से तुम मेरी जिंदगी में आई हो, मेरी जिंदगी में चार चांद लग गए। मैं ऊपर वाले का शुक्रगुजार हूं कि मैंने जितना चाहा मुझे उससे कहीं ज्यादा मिल गया। देखो मैंने तुम्हारे लिए क्या लेके रखा है, देखो। ये मेरे माता पिता, आज वो जहां भी होंगे बड़े खुश होंगे। माँ हमेशा कहती थी बीवी को खुश रखना पति का फर्ज है, इसीलिए मैंने तुम्हारे लिए सब लेके रखा। क्या हुआ पूजा, तुम रो क्यों रही हो? अपने मम्मी पापा की याद आ गई? एक मिनट, ये लो।
पूजा मेरी बच्ची, कैसी है तू बेटा?
मैं ठीक हूँ माँ।
किसी चीज की फिक्र मत करना, Venkatesh के साथ जहाँ हो वहाँ खुश रहना।
बेटा पूजा, तुम दोबारा यहाँ कभी फोन मत करना। कुछ होगा तो हम ही फोन कर लेंगे, किसी को पता चला तो गड़बड़ हो जाएगी।
ठीक है।
बात करके तसल्ली हुई? तुम तो मुझसे ज्यादा जज्बाती हो। मैं तो मन की बात बोल के अपना मन हल्का कर लेता हूँ, पर तुम हो कि मन की बात मन में ही रखती हो। आइंदा तुम मुझे बता दिया करना। हाँ?
ये सब क्या चल रहा है? तुमने कहा था कि ये छोटा सा नाटक है। अगर ये नाटक चलता रहा ना तो पूजा की शादी इस गंवार से हो जाएगी।
तुम ही बताओ मैं क्या करूं, हालात काबू के बाहर हैं। वो देखो, वो जो ब्राउन साड़ी में बैठी है ना, उसे अपनी कथा सुनाकर कोई रास्ता निकालकर यहाँ से हम लोग पूजा को ले जाते हैं।
हाँ ठीक है, ठीक है।
नमस्कार।
हाँ आइए आइए।
आपसे कुछ बात करनी है।
हाँ, कहिए। अरे जरूरी बात कर रही हूँ, क्यों परेशान कर रहा है?
मिल गया।
मिल गया वो? हाँ। ए उसे इधर ला। क्यों रे गोबर, 2000 उधार लेकर गया था पिछले महीने, भूल गया क्या?
दे दूंगा।
बोल।
दे दूंगा, मत मारो मुझे, दे दूंगा।
बहुत मुसीबत में हूँ ऐसा कहकर मुझसे पैसे लेकर गया था ना? अब 2000 के साथ मेरा ब्याज भी चुकाना। उठ जा। क्या कहा था? माला माल हो जाऊंगा तो आपकी पाई पाई चुका दूंगा, भूल गया तू?
मेरा यकीन करो, पैसे आते ही लौटा दूंगा।
चल निकल यहाँ से, भाग, अगर दोबारा दिखा तो। हाँ भाई साहब, आप क्या कह रहे थे?
कुछ नहीं बहन जी, Venkatesh की शादी में आपको मैं एक साड़ी दूंगा।
तू मुझे साड़ी तोहफे में क्यों देगा रे?
साड़ी तो मैं आपको दूंगी ना।
मैचिंग ब्लाउज भी देना।
ऐसा मत कीजिए, दरवाजा खोलिए। ऐसा मत कीजिए।
अंकल, ऐसा मत कीजिए। मेरी पोती भाग गई तो किसके लिए जीऊंगा? मैंने अपने बेटे से वादा किया था कि उसकी शादी किसी अच्छे लड़के से कराऊंगा, लेकिन मेरी वजह से वो किसी और के साथ भाग गई और इस सब का जिम्मेदार मैं हूँ। जबरन उसकी शादी संजू से करवा रहा था, और तो और मैंने बीमारी का झूठा बहाना बनाकर उसे विदेश से यहाँ बुला लिया। मेरे पाप का घड़ा भर चुका है, इसलिए मुझे जीने का कोई हक नहीं, इसलिए अब मैं चला।
सुनिए, मेरा यकीन कीजिए, वो जिससे प्यार करती है उससे उसकी शादी होगी।
अरे अब क्या फायदा, अब वो कहाँ होगी कौन जानता है।
पिताजी, मुझे मालूम है पूजा कहाँ होगी।
तेरी पसंद की।
सुनो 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 सुनो, बहुत अच्छी खुशखबरी है। पूजा की माँ का फोन आया था, घर वाले शादी के लिए तैयार हैं, हमें बुलाया है।
शादी के लिए मान भी गए।
कहानी का रुख बदल गया।
वो मना भी कैसे करते, तुम्हारे जैसा लड़का उन्हें और कहाँ मिलेगा।
नहीं चाचा जी, ये उनकी करामात है।
किसे?
और कौन? भगवान श्री कृष्ण।
4 लीटर केरोसिन बर्बाद कर दिया और खुद को जलाया भी नहीं, ऐसा कौन करता है जीजा जी?
ओए बैरागी, पूजा के यहाँ आते ही उसे अंदर भेज देना और उस लड़के के टुकड़े टुकड़े कर देना।
उस लड़के ने मुझसे बेईमानी करके अच्छा नहीं किया, उसके तो टुकड़े टुकड़े कर दूंगा।
कहानी में ट्विस्ट। पर जीजा जी, आपने तो शादी करवाने का वादा किया था।
अरे गधे, मैंने जानबूझकर औरतों के सामने झूठा वादा किया था ताकि उनके जरिए पूजा कहाँ है ये पता लगा सकूं।
नाटक कर रहे थे, नाटक मंडली में शामिल हो जाओगे। झूठे कहीं के, 4 लीटर केरोसिन बहाने के बाद खुद को जलाया भी नहीं। झूठे, मक्कार, फरेबी, पापी। कहाँ है, कहाँ गए?
मैंने मजाक किया।
क्यों क्यों?
मुझे अच्छा लगा।
गुरु के साथ मजाक करता है, पाप लगेगा तुझे। अब चल।
मुझे तो बस मार खाने के लिए साथ में रखा है।
चलो टाइम पे पहुंच गए हैं। आओ पूजा।
वाह, क्या शानदार बंगला है। बाहर से इतना सुंदर है तो अंदर कितना सुंदर होगा।
Venkatesh, बारात साथ क्यों ले आए?
अरे बाराती नहीं होंगे तो मेरी शादी कैसे होगी? आ जाओ।
मुझे आज बहुत खुशी हो रही है कि आखिरकार घर वालों ने तुम्हारे प्यार को अपना लिया।
संजू बेटा, मेहमानों को अंदर लेकर जाओ। तुम दोनों मेरे साथ चलो, आप आराम कीजिए। आओ पूजा।
आप कुछ करते क्यों नहीं? आपको Venkatesh को बता देना चाहिए।
हर चीज का एक वक्त होता है, सही वक्त आने पे बता दूंगा।
तुम्हारे सही वक्त के चक्कर में मेरा बुरा वक्त आ जाएगा।
नहीं आने दूंगा। अब जाके मुंह धो के आओ, जाओ जाओ। दादा ठाकुर, अरे शंकर, अरे आप लोग सब यहीं बैठे हैं। आपने शादी के लिए आज्ञा दे दी, मुझे बहुत प्रसन्नता हुई। आपको मैं एक जरूरी बात बताना चाहता हूं।
बताने के लिए मेरे पास भी एक बहुत जरूरी बात है।
अच्छा, दरवाजा बंद, कोई खास बात है?
हाँ, बहुत ही खास बात है, जरा इधर आ।
होगा होगा, अरे होगा, नहीं होगा, होगा, नहीं होगा, बस करो।
मेरे टुकड़े तोड़ के मुझसे ही गद्दारी करता है तू।
कोई जरूरी बात करनी थी ना?
यही है जरूरी बात। एक बात कान खोलकर सुन ले, पूजा और Venkatesh की शादी नहीं होगी। पूजा की शादी वहीं होगी जहां मेरी मर्जी होगी।
ये बोलने में आसान है, करने में नहीं, क्योंकि Venkatesh ऐसा होने नहीं देगा।
बैरागी, काली पहाड़ी के नरसिम्हा को फोन करो और उसे कहो कि अपने आदमियों को यहाँ भेजे।
पता नहीं क्या चल रहा है। हाँ? अरे प्रसाद, तुमने उन्हें बता दिया क्या?
नहीं मेरे भाई, बोलने का मौका ही नहीं दिया।
ये क्या बात हुई? तुमने कहा था तुम बताओगे। अगर हिम्मत नहीं है तो मैं बताता हूं।
तुम्हारे पेट में इतना दर्द हो रहा तो जाओ बताओ। जाने से पहले आता पता दे दो।
क्यों?
तुम्हारा देहांत होगा तो खबर कर दूंगा।
ये तुम क्या कह रहे हो?
इन्होंने हमें यहाँ शादी के लिए नहीं बुलाया है, अपना सर फोड़ने।
तुम्हारी और मेरी जान को खतरा है, हमें यहाँ से जाना होगा। चलो।
लेकिन Venkatesh.
Venkatesh को छोड़ो, तुमने उसके साथ प्यार का नाटक किया था और उसी नाटक की वजह से प्रसाद उसे यहाँ लाया है। प्रसाद उसे बताए ना बताए, मैं उसे सच्चाई बताऊंगा कि तुम उससे नहीं बल्कि मुझसे प्यार।
हाँ? मुझे माफ कर दो, जो हुआ उसके लिए सॉरी। मैंने बहुत बड़ा पाप किया है, तुम्हारे जज्बातों के साथ खेला है। मुझसे बहुत बड़ी गलती हो गई Venkatesh. ईश्वर, ईश्वर मुझे इस चीज के लिए कभी माफ नहीं करेंगे। मुझे माफ कर दो, मैं मजबूर थी।
पूजा, उठो पूजा, पूजा, पूजा रो मत। देखो, इसमें सिर्फ तुम्हारी ही गलती नहीं है, इसमें कहीं ना कहीं मैं भी जिम्मेदार हूं। स्टेज पर जाने से पहले ऑडियंस मेरे परफॉर्मेंस का क्या रिस्पॉन्स देगी, इसके बारे में 10 बार सोचता था, लेकिन अपनी जिंदगी की इस परफॉर्मेंस के बारे में मैंने एक बार भी नहीं सोचा। अपनी हैसियत से बड़े ख्वाब देखना गलत बात नहीं है, पर उन ख्वाब को पूरा करने की जिद करना गलत बात है। यह मैं नहीं समझ पाया। मेरी जिंदगी ऐसी है, किसी प्रोग्राम के दौरान या किसी स्पीच के दौरान जब खाली वक्त होता है तो लोगों का मन बहलाने के लिए मुझे बुलाया जाता है। तालियों की गूंज सुनकर मुझे लगता है कि प्रोग्राम मेरी वजह से हिट हुआ है, लेकिन बाद में पता चलता है कि मैं सिर्फ एक जोकर हूं।
उससे ज्यादा कुछ नहीं।
माफ कर दे यार।
कोई बात नहीं अजय, जो नसीब में लिखा है वही होता है। तुम लकी हो पूजा, मैंने हमेशा दिल से चाहा है कि तुम खुश रहो और आगे भी यही चाहूंगा। तुम दोनों को यहां से निकालने की जिम्मेदारी मेरी है। अजय, मुझ पर भरोसा रखो।
Venkatesh, तुम मुझसे नाराज नहीं हो?
नहीं, बस थोड़ा सा दर्द हो रहा है। मेरे घर वाले बहुत खुश थे शादी को लेके। मैं उनसे क्या कहूंगा? कोई बात नहीं, मैं संभाल लूंगा।
अब मैं आजाद हूँ, कोई फिक्र नहीं।
हाँ बिल्कुल सही कहा तुमने।
ये आप ले लीजिए ना।
बस ये सब। अरे रुको, क्या कर रहे हो? अरे मीट पी रहा है तू, अरे मर जाएगा, क्या कर रहा है?
मर जाने दीजिए, मेरे मरने से किसी को क्या फर्क पड़ेगा?
कल तेरी शादी है, तू ऐसी बात कर रहा है?
शादी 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 नहीं करूंगा तो क्या मर जाऊंगा? वैसे भी ये शादी नहीं होगी।
हाँ?
क्यों नहीं होगी?
क्योंकि पूजा मुझसे नहीं, अजय से प्यार करती है।
पर बेटा, तुमने ही तो कहा वो तुमसे प्यार करती है।
इसी गलतफहमी में तो मैं जी रहा था। आज मुझे असलियत पता चली। दुनिया की बातों पर यकीन करके आज मैंने ये हालात पैदा कर दिए। गलती मेरी है। जिस लड़की को मैंने अपने दिल में बसाया, आज वो ही मेरे पैरों में पड़ के गिड़गिड़ा रही थी। मैंने उसे यहां से निकालने का वादा किया है।
जिस लड़की ने तेरा दिल तोड़ दिया, तू उसकी इतनी फिक्र क्यों कर रहा है?
उसे दोष मत दीजिए चाचा जी। पंडित जी ने तो वैसे ही कहा था कि मैं जिंदगी भर अकेला रहूंगा। उन्होंने सच कहा था। वैसे भी उसका और मेरा कोई मेल नहीं है। सच कहूं तो कभी प्यार ही नहीं करना चाहिए। बहुत तकलीफ होती है जो बर्दाश्त नहीं होती। मैं पूजा को ऐसी तकलीफ में नहीं देख सकता, इसीलिए मैं उसे यहां से निकालने में मदद करना चाहता हूं। मैंने एक प्लान भी बनाया है।
पागल है रे तू, तेरे जैसे हीरे को ठुकरा दिया उसने। ये तेरी बदकिस्मती नहीं, उसकी बदकिस्मती है।
वो बुरी लड़की नहीं है चाचा जी, इस सारे फसाद की जड़ वो प्रसाद है।
Venkatesh, Venkatesh, एक जरूरी बात पता चली है।
अब क्या हुआ?
उन्होंने हमें यहाँ शादी के मकसद से नहीं बल्कि मारने के मकसद से बुलाया है। वो इस दलदल से निकलना चाहती है, जिद लगाई बैठी है कि सिर्फ Venkatesh से शादी करूंगी। जल्दी से दिमाग के घोड़े दौड़ाओ, पूजा अजय और मुझे इस मुसीबत से निकालो, कुछ करो। मेरा तो क्लाइमेक्स चल रहा है, लेकिन अगर तुम्हें कुछ हुआ तो पूजा का क्या होगा?
क्या होगा?
बेबुनियाद बात क्यों कर रहा है तू? वो जान दे देगी।
जान दे देगी?
हाँ।
मेरी जिंदगी का मजाक बना दिया तूने, फिर भी चैन नहीं पड़ा तुझे। क्या कहा था तूने? मेरी कविता सुन के पूजा मेरी फैन हो गई। झूठ बोलता रहा, झूठ बोलता रहा, झूठा। हाँ, और क्या कहा था तूने मुझे? पूजा अगर शादी करेगी तो सिर्फ मुझसे करेगी। हाँ, ये कहा था ना, ये कहा था, ये कहा था ना। हाँ, और क्या कहा था? अगर मुझसे शादी नहीं हुई तो वो पागल हो जाएगी और आत्महत्या कर लेगी। हाँ, मुझसे झूठ बोला, झूठ बोला,
चुप बेटा, तू थक गया होगा।
बहन जी।
इसकी शक्ल तो मैं फोड़ती हूँ।
शुक्रिया Venkatesh, अगर तुम नहीं होते तो।
It's okay Ajay, घर वालों के पहुंचने से पहले हमें एयरपोर्ट पहुंचना होगा। एयरपोर्ट पर मुन्ना टिकट लेके खड़ा है। यूरोप पहुंचते ही तुम लोग मुझे फोन करोगे ना?
करेंगे ना।
अब
यहीं रुको।
ए Venkatesh, पूजा को भगाकर तूने बिल्कुल अच्छा नहीं किया। उसे हमारे हवाले कर दे, वरना अंजाम अच्छा नहीं होगा। आखिरी मौका देता हूं, पूजा को चुपचाप लौटा दो,
तुम्हारे दिए इस मौके से बड़ा मेरा दिया हुआ वादा है।
मारे जाओगे।
पूजा के साथ अगर मैं जी ना सका तो उसके लिए मरने के लिए तैयार।
खत्म कर दो उसको।
क्यों जीजा जी, अपने पार्टनर की असलियत देख ली? आपको तो लग रहा था कि मैं आप दोनों के बीच फूट डाल रहा हूं ना। <laughs> अब क्या हो गया, अब बोलो। <laughs> अरे बाबा, सबकी धुलाई कर दी। अब ये Venkatesh उड़ उड़ कर आपकी ऐसी धुलाई करेगा कि नानी याद आ जाएगी। क्यों चेले?
गुरुजी।
मरने से पहले मेरे कागजात मुझे दे दीजिए, बता दीजिए कहाँ रखे हैं।
हट, मुझे मरने के पहले ही मारना चाहता साले कहीं के, निकल यहाँ से।
जीजा जी।
रुक जाओ, उन्हें कुछ मत करना प्लीज। Venkatesh,
अरे ये क्या किया तूने? दुश्मन को मारने के बजाय अपने आदमी को मार दिया।
आज Venkatesh ने हमें सिखा दिया कि सच्चा प्यार हमेशा जीतता है।
यहाँ पर एक पिन लगा दो प्लीज।
दुनिया में इतने सारे देवता हैं, लेकिन मैं आप ही को पूछता हूं, फिर भी मेरे साथ ऐसा किया। और यही नहीं, मैंने तो अपना नाम आपके नाम पर रख लिया, लेकिन आपने क्या किया? हाँ, मेरे सारे दोस्तों की शादी हो गई, मुझे जो लड़की पसंद थी उसकी भी शादी हो रही है। अब तो खुश हो ना? बहुत हो गया, अब तुम्हारी चौखट पे फिर कभी नहीं आऊंगा।
तुम किसकी तरफ से हो, लड़के वाले या लड़की वाले?
क्यों पूछ रहे हैं?
इसलिए पूछ रहा हूँ कि वहां बैठे लोग बोर हो रहे हैं, वहां जाकर उनका दिल बहलाओ।
अच्छा, अब यहां पर भी यही काम करूं?
शादीशुदा हो?
नहीं।
तो फिर कभी नहीं होगी।
वो तो मैं पहले से जानता हूं।
तू ही बता मैं क्या करूं, तुझे इस हाल में देख के दुखी हो रहा हूं मैं।
आप मातम मत मनाइए, आप शादी में आए हैं।
Venkatesh बेटा, तुम सच में कितने दरिया दिल इंसान हो कि तुमने पूजा को उसके प्यार से मिलवाया। शादी के बाद अपने इस परिवार को भूल मत जाना, हमसे मिलने के लिए आते जाते रहना।
सुनकर बहुत खुशी हुई। जाइए, आपका पंडित जी इंतजार कर रहे हैं, जाइए। हाँ हाँ, मैं समझ गया।
मैं ये कह रहा।
हाँ, अब दूल्हा दुल्हन को बुलाइए।
कितनी सुंदर लग रही है ना।
आइए बैठिए। दूल्हे राजा तुम भी बैठ जाओ।
Venkatesh बैठो।
पर दूल्हे तो तुम हो।
पंडित जी दुल्हा मैं नहीं, Venkatesh है। तुम अब तक तैयार क्यों नहीं हुई?
अजय, मुझे तुम्हें कुछ बताना है।
क्या?
मुझे लगा था कि जब सब कुछ खत्म हो जाएगा तो मैं खुशी खुशी तुम्हारे साथ शादी करके यूरोप चली जाऊंगी, लेकिन मैं Venkatesh को चाह कर भी भुला नहीं पा रही हूँ। प्यार में जीने की कसम तो हर कोई खाता है, लेकिन किसी और के प्यार के लिए कोई जान दांव पर नहीं लगाता। और मेरी खुशी के लिए उसने अपना प्यार कुर्बान कर दिया। अजय, अजय, मैं उम्मीद करती हूँ कि मैं जो भी फैसला लूंगी उसमें तुम मेरा साथ जरूर दोगे।
Venkatesh, तुम्हारे निस्वार्थ प्यार ने पूजा का दिल जीत लिया है। पूजा को तुमसे अच्छा लड़का कभी मिल ही नहीं सकता।
बैठ जाओ वरना ये मुहूर्त भी निकल जाएगा।
पंडित जी एक मिनट, मैं अभी आया। हे कृष्ण कन्हैया, मैंने गुस्से में पता नहीं आपको क्या क्या कह दिया, मुझे माफ कर दीजिए। आपने तो मेरी नैया ही पार करवा दी। जय श्री कृष्णा।
Venkatesh, फिर आ गए अपने दोस्त को मक्खन लगाने? हाँ और मुझे कुछ नहीं कहोगे?
मैं तुम्हें
I love you, I love you Venkatesh.
हो गई इनकी शादी।
दोनों एक दूसरे के लिए बने हैं।
सुपर।
सुनो बेटा, मालिक ने तुम्हारी सुन ली और तुम्हारी शादी हो गई। अब मेरा भी कर्जा चुका दो, मालिक तुम्हारा भला करेगा।
अब मेरा कुछ भी नहीं अंकल, जो है सब इनका है।
<laughs>
Come on, come on, come on, come on, come on, everybody say.